Hello everyone and welcome back to Competition Community. आप सभी का स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सौरभ और आप लोग देख रहे हैं SSC का यूट्यूब कोर्स, जिसमें आज maths में हम डिस्कस करने वाले हैं percentage, जो कि इसका पार्ट 3 लेक्चर होने वाला है। देखिए, इस वीडियो को स्टार्ट करने के पहले अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो वो आपको Competition Community के वेबसाइट पे प्रोवाइड हो जाएगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पर बहुत सारे पीडीएफ प्रोवाइड होते हैं। इस हफ्ते का जो आपके 3 लेक्चर्स हुए maths के, बाकी सारे सब्जेक्ट्स के भी जो टोटल 10 लेक्चर्स हुए, इसके 100 क्वेश्चंस का पीडीएफ यानी कि प्रैक्टिस शीट आपको प्रोवाइड हो जाएगा इस संडे को। तो वो सारी चीजें आपको जो है Competition Community के वेबसाइट पे मिलती है, तो वहां पे जाकर आप लॉग इन करके इसका फायदा उठा सकते हैं, जो कि कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहें। अगर नोटिफिकेशंस नहीं भी मिल रहा है तो आप डेली बेसिस पे 12 बजे और शाम को 5 बजे आके चेक कर सकते हैं। आपको 12 बजे maths और रीजनिंग में से एक सब्जेक्ट का लेक्चर प्रोवाइड हो रहा है, शाम को 5 बजे आपको इंग्लिश और जीएस का एक लेक्चर प्रोवाइड हो रहा है, यानी कि SSC का कंप्लीट कोर्स आपको यहां पर कराया जा रहा है, जिसका फायदा फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे साथ जुड़कर फायदा उठा सकते हैं। ठीक है, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल में भी आप जुड़ेंगे तो आपको सारे नोटिफिकेशंस टाइमली मिलते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने जहां पर जिस सवाल को जहां पे छोड़ा था वहीं से इसको कंटिन्यू करेंगे। तो इस वीडियो का पहला सवाल, यानी कि पिछले वीडियो में मैंने फोर्टी सिक्स्थ नंबर के सवाल तक कवर किया था, ये फोर्टी सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। In a school, 4% of the student did not appear for the annual examination. 10% of the student who appeared for the exams could not pass the exam. Out of the remaining 50% got distinction marks and 432 students passed the examination but could not get distinction marks. Find the total number of students in the school. तो देखिए, ये लगभग वोटिंग के जैसा ही सवाल है कि कुछ लोग वोट देने नहीं गए थे और उसके बाद जो देने गए थे उनमें से कुछ इनवैलिड निकले, कुछ वैलिड निकले, उन वैलिड में कोई जीता तो हारा। इसी तरीके का कहानी यहाँ भी चल रहा है। एक बार हिंदी में भी पढ़िए, यहाँ दिया हुआ है कि एक स्कूल में 4% वार्षिक परीक्षा के लिए उपस्थित नहीं हुए, 4% छात्र वार्षिक परीक्षा देने के लिए गए ही नहीं, मतलब कि 96% ऐसे बच्चे होंगे जो कि देने गए होंगे एग्जाम। इसमें से बोला गया कि परीक्षा में शामिल होने वाले जो थे उसमें से 10% उत्तीर्ण नहीं हो पाए, यानी उत्तीर्ण अगर 10% नहीं हो जाए तो शेष जो बचे उसका 90% बच्चे जो है वो उत्तीर्ण हुए होंगे। इसमें भी बोल रहा है शेष छात्रों में से, तो ये शेष वाला जो है पैटर्न उसके पैटर्न पर आधारित, आधारित प्रश्न है, यानी कि रिमेनिंग वाले पैटर्न पे। इसमें बोल रहा है कि शेष छात्रों में से अगर प-, प-, 50% ने डिस्टिंक्शन लाया और साथ ही साथ 432 छात्र ऐसे थे जो कि उत्तीर्ण हुए लेकिन उन्हें इतने अंक ना मिल सके, उन्हें इतने अंक यानी कि डिस्टिंक्शन अंक ना मिल सके, इसको थोड़ा करेक्ट करिएगा, यहाँ पे डिस्टिंक्शन अंक होगा, डिस्टिंक्शन अंक नहीं मिल सके, तब स्कूल के छात्र की कुल संख्या क्या है बतानी है। तो देखिए सिंपल सी बात है, यदि मैं मान लूं कि स्कूल में एक्स बच्चे थे एक्स बच्चों में से 4% तो ऐसे बच्चे जो कि एग्जाम देने ही नहीं गए, तो शेष जो बच्चे होंगे जो एग्जाम देने गए होंगे वो कितने हो जाएंगे? अगर 4% बच्चे एग्जाम देने नहीं गए मतलब 96% बच्चे होंगे ऐसे जो एग्जाम देने गए होंगे, मतलब इतने बच्चे जो है एक्स का 96% ये एग्जाम देने वाले बच्चे होंगे। इसमें से भी 10% बच्चे जो है वो अपीयर हुए थे लेकिन पास नहीं हुए, तो इसमें से 10% लोग जो है वो क्या हुए, वो फेल हुए। तो पास होने वाले बच्चे कितने होंगे? तो पास होने वाले बच्चे हो जाएंगे इसका 90%। इस 90% में भी कह रहा है कि 50% लोगों को डिस्टिंक्शन मिला, लेकिन 432 ऐसे बच्चे जो कि पास हुए लेकिन डिस्टिंक्शन नहीं मत-, मिले। मतलब कि देखिए इसमें से 50% जो कि डिस्टिंक्शन वाले हैं या उसका भी प्र-, बचे हुए 50% दोनों बराबर ही है। तो कहने का मतलब ये इतने बच्चे पास हुए थे, इसमें से भी 50% ऐसे हैं जिनको डिस्टिंक्शन नहीं मिला था, और जिनको डिस्टिंक्शन नहीं मिला था उनकी संख्या दी हुई है 432। तो क्या हम बता सकते हैं कि शुरुआती दर पे कितने लोग थे? ठीक है, तो आसान सी बात हो गई, इसको बस सॉल्व करना है। तो प्रतिशत को मैं हटा देता हूं सभी में, percentage को हटाने का मतलब है बटे में 100 कर देना, तो डिवाइडेड बाय 100 यहां पे भी आ जाएगा। इस percentage को मैं हटाऊंगा तो यहां पर भी डिवाइडेड बाय 100 हो जाएगा, क्योंकि percentage का मतलब होता है 100 बटे 100। इस percentage को भी मैं हटा सकता हूं और यहां पे डिवाइडेड बाय 100 कर देंगे। तो बताइए भाई कैलकुलेशन करने पर वैल्यू कितना आएगा। देखिए सिंपल सी बात है, ये 50 से काटने पर कहीं ना कहीं इसको आधा लिख सकते हैं, एक जीरो इससे कट जाएगा, तो 9 से यदि मैं इसे काटूं कहीं ना कहीं 4 बार कटेगा 36 से, फिर सेवेंटी, अ, 7 आगे आ रहा है, 72 मतलब 48 बार जाएगा ये, ठीक। 48 का दुगना है 96 और 2 से ये वाला 2 कट जाएगा, मतलब कुल मिला के यदि मैं देखूं तो x का वा-, मान सीधा सीधा आ रहा है यहाँ पे 10 और 100, 10 और 100 को दूसरे तरफ भेजेंगे तो कहीं ना कहीं 1000 बच्चे हो जाएंगे, 1000 स्टूडेंट्स। क्लियर है? तो यहां से समझ में आ रहा है कि ए जो है सवाल का सही उत्तर है 47th का। आशा करता हूं ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और ये जो मैंने यहां पर लिखा हुआ है ये मैंने प्रीवियस क्लास में आपको बताया है कि डायरेक्टली जब शेष वाले के ऊपर सवाल आता है, यानी रिमेनिंग कितने, रिमेनिंग का प्रतिशत, रिमेनिंग का प्रतिशत दिया हुआ है, तो डायरेक्टली आप एक लाइन में 96% बचे थे ये रिमेनिंग है, इसका 90% बचे ये भी रिमेनिंग है, इसके 50% बचे जो कि यहाँ पर 432 के बराबर है। एक लाइन में आप इसको इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अगला सवाल देखते हैं 48 नंबर का, जो कि चुनाव से रिलेटेड है। यहां पर भी आप देखेंगे कहीं ना कहीं आपका दिया हुआ है there were 2 candidates in an exam, 10% votes जो है did not cast वाले, यानी कि 10% कैंडिडेट ऐसे थे जो कि वोट देने गए ही नहीं। उसके बाद बोल रहा है कि 10% जो वोट दिए थे उनमें से इनवैलिड निकले 10%, मतलब पहले 10% वोट देने नहीं गए तो बचा कितना 90%। अब ये जो 90% गए थे उसमें से 10% जो इनवैलिड हो गए, मतलब इसके बाद वैलिड जो बचेंगे वो 90% पहले थे, अब और 90% यानी 90% का 90% जो है वो वैलिड हो गए। अब विनिंग कैंडिडेट को मिले 54%। अब आपको ध्यान रखना है ये 54% जब बोल रहा है तो किसका बोल रहा है, ये कह रहा है वैलिड वोट्स का। इस चीज का ध्यान रखिएगा, जब वैलिड वोट्स कहा मतलब अगेन ये क्या है तो रिमेनिंग है।
बात को ध्यान रखिएगा कि वैलिड वोट्स कह रहा है तो ये किसकी बात कह रहा है, ये रिमेनिंग की बात कर रहा है, क्योंकि टोटल वोट्स में से रिमेनिंग जो था वो वोट देने वाले थे, उसमें से जो रिमेनिंग था वो वैलिड वोट्स था, मतलब ओवरऑल जो रिमेनिंग बचे हैं उसका 54% विनिंग कैंडिडेट को मिलता है। और साथ में बोला गया कि वो जीता कितने से, तो जीता इतने वोट से, 1620 वोट से। तो बताना क्या है, नंबर ऑफ वोटर्स एनरोल्ड कितने थे। हिंदी में भी समझिए, एक चुनाव में कुछ उम्मीदवार, दो उम्मीदवार है, 10% ने अपने वोट नहीं दिए और कुल डाले गए वोट में से 10% अवैध हो गए। अब बोल रहा है जीतने वाले उम्मीदवार को वैध का अगर 54% यानी कि 54% मिल रहा है तो 1000 और वो वोट जो है 1620 वोट से जीता, तो बताना क्या है कि कुल वोट्स कितने थे। ठीक है, तो सिंपल सी लैंग्वेज में अगर हम इसको सॉल्व करना चालू करें तो अगेन यहां पर शेष वाला है 10% लोग नहीं गए थे तो कुल डाले गए वोट्स का 10% कह रहा है, मतलब कि अगर 10% वोटों को हटा दिया जाए तो 90% वो होंगे जो वोट देंगे, उन 90% में से 10% अवैध हो गए, मतलब अब शेष जो बचे थे जो कि 90% है उसका 10% अवैध हो गए, मतलब जो शेष 90% का 90% वैध वोट हो, हो जाएंगे, जिसमें से दो भागों में इसको बांटना होगा, एक 54% वाला भाग जो कि किसका है, वैध वोटों का है, अगेन टोटल का नहीं है। ठीक है, तो यहां से इस तरीके से सॉल्व होगा। अगर मान लेते हैं एक्स कुल वोट है, इसके 90% वोट जो है वो कि इतने लोगों ने वोट दिया होगा, और इसके 90% जो है ये वैध वोट होंगे, क्योंकि 10% माइनस 10% माइनस करने पर 90 का 90% बचेगा। ये क्या है भाई, ये है टोटल वैलिड वोट्स। ये क्या है, टोटल वैलिड वोट्स है, मतलब कि टोटल जो वैध वोट्स है ये इतने हैं। ठीक है, इसमें से दो भागों में ये बटेगा, ये अपने आप में 100% होता है। केवल वैध वोट की बात करें तो ये भी अपने आप में 100% है, जिसमें से विनिंग कैंडिडेट को कितना मिला, 54%। और अगर इसमें से इसका 54% किसी कैंडिडेट को मिल रहा है तो इसी का यानी कि वैध वोट, वैध वोट्स का 46% दूसरे कैंडिडेट को मिलेगा। ठीक, मतलब इन दोनों के अंतर की यदि मैं बात करूं, इन दोनों के अंतर की मैं बात करूं तो कितना है, 8% है। और इस 8% का मान कहीं ना कहीं दिया हुआ है 1620 वोट्स। यानी कहने का मतलब यह है कि इस वैध वोट का अगर 8% मैं निकालूं तो कहीं ना कहीं डायरेक्टली 1620 होगा, क्योंकि इसमें से 54% विनर को मिला तो शेष 46% किसको मिलेगा, तो यहां पर कहीं ना कहीं लूजर को मिलेगा। मैं इसलिए इसको 54 और 46 में बांट रहा हूं क्योंकि ये जो 54% है ये किसका है, ये वैलिड वोट्स का percentage है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं अब यहां से मैं डायरेक्टली ये लिख सकता हूं कि अब जो बचा हुआ वैल्यू है इसका मुझे निकालना कितना है, तो 8% निकालना है। इस पूरे वैल्यू का मुझे 8% निकालना है और ये 8% कहीं ना कहीं 1620 के बराबर होगा। बस इतना ही करना है। ठीक है, चलिए आइए सॉल्व करते हैं इसको।
अगर मैं इसे सॉल्व करने जाऊं तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे अगर चार से काटा, चार से काटा जाए ना, चार से काटेंगे तो कहीं ना कहीं ये जो वैल्यू है ये बन जाएगा दो और ये बन जाएगा पच्चीस, ठीक है। एक शून्य को इस शून्य से काट देते हैं, ये वाले शून्य को इस वाले शून्य से काट देते हैं। देखिए नौ इंटू नौ एटी वन होता है, एटी वन इंटू टू करोगे तो वन सिक्सटी टू आएगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं ये जो वन सिक्सटी टू है पूरे के पूरे टू नाइन इंटू नाइन से कट जाएगा, मतलब वन सिक्सटी टू पूरा कट जाएगा। तो कहीं ना कहीं x जो है वो कितना हो गया, पच्चीस इंटू हजार, यानी कि पच्चीस हजार जो है पच्चीस हजार कुल वोट्स हो जाएंगे, x का मान है। तो कहने का मतलब यहां से जो कुल वोट्स होंगे वो कहीं ना कहीं पच्चीस हजार वोट्स बन जाएंगे। आशा करता हूं ये कहीं ना कहीं आपको समझ में आ गया होगा इस तरीके के हैंडल क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना है। जैसे कि आपको शेष के बारे में बोला गया तो कैसे उसको हैंडल करना है ये आपको समझ में आने लगा होगा। चलिए अब हम बढ़ेंगे आगे। अगला सवाल यहाँ पे है, A village lost 12% goats in flood and 5% of the remainder died of disease. If the number of left, uh, number of left now is 8360, then what is the original number before the flood? यानी कि देखिए यहाँ दिया हुआ है किसी गांव में 12% बकरियां जो है वो बाढ़ में बह गई और शेष बकरियों में से जो है वो 5% बकरियां किसी बीमारी से मर गई। अब अगर यदि गांव में बोल रहा है कि 8360 बकरियां हैं शेष है, तो बताना है कि बाढ़ से पहले मूलतः कितनी बकरियां थी। तो अगर मैं मान लूं कि शुरुआती दौर पे यदि मेरे पास यहाँ पर x number of बकरियां थी जिसमें से अगर 12% बह गए तो बचेंगे 88% और 88% का मतलब आप लोग जानते हैं 88 बटा सौ, इतने इतने बकरियां बचे। इस शेष में से रिमाइंडर में से 5% मर गए किसी बीमारी से, तो अगर 5% मरे हैं तो शेष कितने हो जाएंगे, 95% हो जाएंगे। मतलब 95% का मतलब 95 बटा सौ, ठीक है। और इसका मान कहीं ना कहीं 8360 दिया हुआ है, क्लियर। अब बताइए इसका वैल्यू क्या आएगा। अगर मैं इसे 11 से काटूं कहीं ना कहीं, अगर मैं 11 से काटूं इसे कहीं ना कहीं, तो ये 11 से कटेगा 8 बार, इसे 11 से काटने जाऊंगा तो 7 बार कट रहा है, फिर 6 आ रहा है, 760 आ रहा है, ठीक। 19 से यदि काटा जाए, 19 से इसको काटेंगे 5 बार, ये कटेगा 40 बार, और 5 गुणे 8 जो है 40 होता है, तो ये 40 पूरा का पूरा कट गया। मतलब कुल मिला के शुरुआती तौर पे जो बकरियां थी वो 100 इंटू सौ थी, मतलब 10,000, ठीक, 10,000 बकरियां थी शुरुआती तौर पे। तो ये 4 जीरो वाला जो ऑप्शन है बी वाला, ये सही हो जाएगा। आशा करता हूं ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा कैसे हमें इस प्रकार के प्रश्न को, जहां पर शेष के प्रतिशत के बारे में बात हो रही है, इसको कैसे सॉल्व करना है, ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। टोटल वाला भी मैंने केस बताया था कि टोटल के प्रतिशत में क्या हो रहा है, तो वो पिछले वाले वीडियो में मैंने कवर किया। शेष वाला जो क्वेश्चन हम देख रहे थे उसके 3 सवाल और मैंने यहां पर लिया है इस वीडियो में।
अगला सवाल देखिए, यहाँ दिया हुआ है एक आर्मी है जिसमें से lost 10% men in war, 10% remaining due to disease and 10% were declared disabled. तो the strength of army जो है कहीं ना कहीं इतना हो गया, तो शुरुआती दौर पे कितने आर्मी के मेंबर्स थे ये बताना है। मतलब देखिए कहीं ना कहीं 9 का क्यूब भी तो इतना होता है, मतलब यहाँ पर 1000 है तो पहले भी 1000 और मल्टीप्लाई करने पर यही वाला वैल्यू आना चाहिए। अगर पूरा सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो क्या होगा बताइए भाई। एक्स आर्मी मेंबर्स थे इसमें से 10% जो है वो वॉर में अगर लॉस्ट हो गए तो बचेंगे 90%, ठीक है। और इसमें से भी 10% और मर गए किसी डिसेबल मतलब डिजीज से मर गए तो यहाँ पर बचे हुए 90% जो है 90 बाय 100 होंगे। इसमें से भी 10% अगर डिसेबल हो गए तो अब इसका 90% फिर से बचेगा शेष का, तो कहीं ना कहीं 90 डिवाइडेड बाय 100 होगा। और इसका वैल्यू दिया हुआ है 7 टू 9 के बाद 3 0। अगर इसको सॉल्व किया जाए तो कहीं ना कहीं एक जीरो इससे कटेगा, एक जीरो इससे, एक जीरो इससे, तो nine into nine into nine seven twenty nine होता है। इस सेवन ट्वेंटी नाइन को काट दिया जा सकता है, तो यहाँ ऊपर 1000 बचा हुआ है, यहाँ भी कहीं ना कहीं 1000 है, तो x का वैल्यू 1000 इंटू एक हज़ार हो जाएगा, यानी तीन जीरो के बाद तीन जीरो और, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो वैल्यू आ रहा है वो 10 लाख आ रहा है, मतलब छह जीरो वाला जो ऑप्शन है बी कहीं ना कहीं इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आशा करता हूं ये अब आपको समझ में आने लगा होगा कैसे हमें यहाँ पर शेष का प्रतिशत वाले जो सवाल है उसको कैसे लगाना है, ये आपको समझ में आने लगा होगा। अब मैं आऊंगा यहां से successive percentage change पे, यानी लगातार या क्रमागत प्रतिशत परिवर्तन। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है ये, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, क्योंकि इसको समझना भी है हमें कि इसको लगाना कहाँ है, ये होता क्या है, ये भी हमें समझना है। ठीक है, चलिए उसके बाद फिर मैं इसके सवाल भी आपको कवर कराऊंगा इसी वीडियो के अंदर। देखिए सबसे पहली बात, यदि मुझे फाइनल वैल्यू निकालना था, पिछले वीडियो में हमने देखा कि फाइनल वैल्यू जो होता है यानी अंतिम मूल्य जो होता है, अंतिम मूल्य जो होता है इसका मान हमने देखा था, यह होता है प्रारंभिक मूल्य, इनिशियल वैल्यू। ठीक है, और प्रारंभिक मूल्य में हम क्या करते थे, प्रारंभिक मूल्य में हम गुणे कर देते थे। अगर ये x प्रतिशत से मुझे बढ़ाना है तो मैं यहां पे लिखता था 100 plus x, hundred plus x divided by hundred, यही लिखा जाता था। यदि मुझे किसी वैल्यू को x प्रतिशत से बढ़ाना है तो हम क्या करते थे, प्रारंभिक मूल्य में 100 प्लस x बटा 100 करते थे। लेकिन अगर मैं कहूं कि फाइनल वैल्यू तक जाने के लिए पहले आपको इस मूल्य को यानी प्रारंभिक मूल्य को x प्रतिशत से बढ़ाना होगा और उसके बाद जो मूल्य मिला उसको एक बार और y प्रतिशत से बढ़ाना होगा, तब जाके अगर फाइनल वैल्यू मिलता है तो कहीं ना कहीं हमें यहां पर 100 प्लस x by hundred करने के बाद इसी मूल्य को फिर से y से चेंज करने का मतलब 100 प्लस y by hundred से इसको एक बार और चेंज कर देना। तो यहां से जो परसेंट चेंज हुआ वो ओवरऑल 100 प्लस x by hundred भी हुआ और 100 प्लस y by hundred भी हुआ। जब दो बार हम सक्सेसिवली इस चीज को चेंज करते हैं तब जाके हमारा फाइनल वैल्यू आता है।
तो यहाँ पर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि भाई एक बार में एक वैल्यू बताइए जो मुझे फाइनल वैल्यू दे दे। यहां पर दो दो बार एक्स और वाई से क्यों चेंज करना है हमें, कोई एक वैल्यू बताइए जिससे आप प्रतिशत चेंज करेंगे तो यहां पर फाइनल वैल्यू आ जाएगा। तो वो percentage जो होता है वो percentage नेट चेंज का जो फॉर्मूला होता है वो होता है x plus y plus X Y by hundred, ठीक है। इतने प्रतिशत से आपको चेंज करने पर डायरेक्टली फाइनल वैल्यू निकल के आ जाएगा। अब कुछ लोग हो सकता है सोच रहे होंगे कि ये कैसे आ गया, तो उसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूं कि ये वैल्यू आया तो कैसे आया। इसका कैलकुलेशन भी मैं आपको दिखा सकता हूं कि जैसे सपोज करिए कि अगर यहां पर मैं इसको 100 प्लस एक्स बाय हंड्रेड के फॉर्म में लाना चाहूं तो एक 100 को एज इट इज में रख लेता हूं, दूसरे 100 को मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। मतलब इस 100 को एज इट इज रख लेते हैं, इस 100 को मैं यहां पे ले आता हूं, एक 100 को ऊपर यहां पे 100 प्लस एक्स से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। जब मैं 100 प्लस एक्स से इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो कहीं ना कहीं ये क्या है, तो 1 प्लस वाई बाय हंड्रेड है कहीं ना कहीं, ठीक है। अब जैसे ही मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा अंदर तो कैसा दिखेगा, ये 100 से पहले मल्टीप्लाई होगा, यानी 100 से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं 100 आएगा, प्लस ये x इस 1 से मल्टीप्लाई होगा तो x आएगा, प्लस ये वाला 100 इस y by hundred से मल्टीप्लाई होगा तो दोनों 100 100 कट जाएगा तो बचेगा y, प्लस ये x और ये y by hundred multiply होगा तो कहीं ना कहीं xy by hundred आएगा, डिवाइडेड बाय होल 100 है। क्लियर? यहां पे कुछ दिखाई दे रहा है आप लोग को कि यहां पर क्या हुआ? आप एक बार ये चीज को कंपेयर करिए कि मैं यहां पर 100 प्लस इतने percentage से इसे बढ़ा रहा हूं डिवाइडेड बाय 100, कहीं ना कहीं यही फॉर्मूला है। एक बार percentage इंक्रीज करने का मतलब होता है 100 प्लस एक्स बाय हंड्रेड, और दो बार परसेंट चेंज करने का मतलब होता है 100 plus x by hundred into hundred plus y by hundred, जिसको मैं एक बार में ऐसा लिख सकता हूं कि 100 प्लस इतना वैल्यू डिवाइडेड बाय 100। तो कहने का मतलब यह है कि आप दो दो बार percentage चेंज करें एक्स percentage और वाई percentage से, या फिर आप एक ही बार x plus y plus X Y by hundred से चेंज करें तो डायरेक्टली फाइनल वैल्यू निकल के आ जाएगा, ठीक है। आज आपको समझ में आएगा कि एक्स परसेंट और वाई परसेंट से चेंज करने पर ultimately value x plus y by hundred X Y by hundred से क्यों चेंज होता है, ठीक। तो आप इस चीज को नोट डाउन कर सकते हैं कि successive percentage change में जब दो बार लगातार हम प्रतिशत चेंज कर रहे हैं तो एक बार यदि आप x plus y by plus X Y by hundred से चेंज करें तो ओवरऑल percentage नेट चेंज कितना हुआ ये हमको बता देता है। यानी इनिशियल वैल्यू का इतना प्रतिशत निकालने से आपको पता चल जाएगा कि percentage चेंज कितना हो रहा है, ठीक है। हिंदी वाले भी देख सकते हैं, कुल प्रतिशत परिवर्तन जो होगा वो कहीं ना कहीं x plus y plus X Y by hundred हो जाएगा, ठीक है। यहां तक बातें समझ में आ गई। अब यहां से एक इंपॉर्टेंट बात और आपको नोट डाउन करके रखना है कि अगर इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज यानी कि बढ़ रहा है वैल्यू, अगर वैल्यू बढ़ रहा है तो आपको क्या करना है, यहां पर आपको लिखना है पॉजिटिव वैल्यू, यानी कि धनात्मक अंक आप लिखेंगे एक्स और वाई की जगह पे। लेकिन यदि वैल्यू घट रहा है यानी कि डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज होने पर हम यहां पर नेगेटिव वैल्यू लिखते हैं यानी कि ऋणात्मक वैल्यू। अगर कोई वैल्यू घट रहा है तो इस केस में हमें नेगेटिव वैल्यू लिखना होगा, यदि कोई वैल्यू बढ़ रहा है तो उस केस में हमें पॉजिटिव यानी कि धनात्मक अंक लिखना होगा एक्स और वाई के जगह पे। क्लियर? चलिए यहां से अब मैं आता हूं कि अगर मुझे यहां पर तीन बार वैल्यू चेंज करना पड़े successive percentage change में, एक बार दो बार चेंज करने के बजाय यदि तीन बार चेंज करना है तो इसके भी तरीके आप समझ के रखिए। कहने का मतलब यदि फाइनल वैल्यू जो है, ये फाइनल वैल्यू बराबर है इनिशियल वैल्यू, ठीक है, multiplied by hundred plus x divided by hundred into hundred plus y divided by hundred, यहां तक हमने देख लिया। अगर इसी चीज को मैं एक बार और चेंज करूं और वाई जेड से चेंज कर दूं इसे hundred plus z divided by hundred, मतलब तीन बार सक्सेसिवली आप percentage चेंज कर रहे हैं। तो कुछ लोगों को यहां पर जो है पहले वाला फॉर्मूला जो है इसको दो बार लगाने वाला तरीका पता है कि आप पहले x y plus x plus y plus x y by hundred से एक बार निकाल लेंगे तो इन दोनों का percentage चेंज आ जाएगा। अब उस percentage चेंज और z के साथ फिर से एक बार x plus y plus x y by hundred वाला फॉर्मूला लगा के डायरेक्टली आप वैल्यू ला सकते हैं। ये एक तरीका है। या फिर आप डायरेक्टली इसको भी याद रख सकते हैं कि तीन बार जब percentage चेंज हो रहा है, x plus y फिर x, x के से percentage चेंज हुआ, फिर y percent से चेंज हुआ, फिर z percent से चेंज हुआ, तो यहाँ पे percentage नेट चेंज का formula x plus y plus z plus x y plus y z plus z x बटे सौ प्लस एक्स वाई जेड बटे दस हजार, ये होता है। ठीक, यहां से हिंदी वाले भी देख सकते हैं कुल प्रतिशत परिवर्तन क्या होगा, तो x plus y plus z, फिर एक एक बार दोनों दो दो वैल्यूज को लेना होगा, x y plus y z plus z x जोड़ना होगा, बटे सौ करना होगा, और जब तीनों वैल्यूज को लिया जा रहा है तो डिवाइडेड बाय दस हजार यहां पे हमें करना होगा। क्लियर, यहां पर समझ में आ गई दोनों बातें। चलिए, यहां पर भी अगर इंक्रीज हो रहा है वैल्यू तो हम यहां पर पॉजिटिव वैल्यू लिखेंगे, यानी कि अगर बढ़ रहा है मूल यानी कि प्रतिशत में बढ़ा बढ़ोतरी हो रही है तो हम पॉजिटिव वैल्यू यानी कि धनात्मक अंक डालेंगे। लेकिन अगर वैल्यू घट रहा है, ठीक है, यदि वैल्यू घट रहा है, अगर घट रहा है यानी कि डिक्रीज हो रहा है, तो यहां पर हम ऋणात्मक अंक डालेंगे एक्स वाई के जगह पे, यानी कि नेगेटिव वैल्यू हमें यहां पर डालना होगा। इस चीज का बस हमें ध्यान रखना है। ठीक, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए अब कुछ सवाल देखते हैं इनसे रिलेटेड। पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, a number is increased by thirty percentage, then find by how much shall it be decreased and reduced to get back the original value. मतलब किसी संख्या को हमने क्या किया, पहले तीस प्रतिशत बढ़ा दिया, मूल संख्या पर वापस आने के लिए बढ़ी हुई संख्या को कितने प्रतिशत से कम किया जाना चाहिए। देखिए इस सवाल को मैंने पहले कवर करके रखा हुआ है शुरुआती तौर पे, लेकिन इस सवाल को अब मैं successive percentage change से बताऊंगा कि इनिशियल वैल्यू है ये फाइनल वैल्यू। इसको हमने क्या किया, पहले हमने बढ़ाया किसी प्रतिशत से तीस प्रतिशत से, मतलब ये कहीं ना कहीं x का काम कर रहा है। अब मैं क्या कर रहा हूं, इसको वापस y प्रतिशत से चेंज कर रहा हूं, तो दो बार में क्या हुआ, ओवरऑल नेट चेंज जो हुआ इसमें, नेट percentage जो चेंज हुआ वो कहीं ना कहीं जीरो percentage चेंज हुआ कि नहीं हुआ? आप लोग कहेंगे बिल्कुल, क्योंकि देखिए वापस जो है मूल संख्या पे आ जाना चाहिए, ये कह रहा है। मतलब पहले आप इस संख्या को तीस प्रतिशत बढ़ा रहे हो और फिर कुछ प्रतिशत से बदल रहे हो कि वापस ये मूल संख्या बन गई। यानी दो बार में यदि मैं प्रतिशत परिवर्तन की बात करूं तो प्रारंभिक मूल्य भी वही है जो अंतिम मूल्य है, यानी कुल मिला के percentage नेट चेंज जीरो हो गया। तो यहां से आप percentage नेट चेंज का फॉर्मूला तो अभी तक देख ही चुके हैं। percentage नेट चेंज कितना हुआ, आपका जवाब होगा percentage नेट होता है x plus y plus X Y by सौ। तो यहां से percentage नेट तो जीरो हुआ, जीरो चेंज, और x का मान यहां पर क्योंकि बढ़ रहा है तो बढ़ने वाले केस में मैंने आपको बताया कि आप प्लस वैल्यू लिखेंगे, यानी तीस की जगह पर यहां थर्टी का थर्टी ही रहेगा, y तो हमें निकालना ही है तो y एज इट इज रहेगा, प्लस यहाँ पे थर्टी y बाय हंड्रेड होगा, तो एक जीरो एक जीरो इसको काट देंगे, दो जीरो से एक जीरो इसको काट देगा, ठीक है, एक जीरो और एक जीरो ऊपर नीचे यहाँ पर कट हो जाएंगे, मतलब यहाँ तीन बटा दस है। अगर मैं तीस को दूसरे तरफ लेकर आऊं तो कहीं ना कहीं माइनस का तीस हो जाएगा, ठीक है, माइनस का तीस बन जाएगा ये दूसरे तरफ आने पर, और y प्लस तीन y बाय दस करने पर कितना आता है, तो तेरह y बाय दस आता है, यानी कुल मिलाकर y का मान जो है माइनस का तीन सौ बटे तेरह है। इसको सॉल्व करिए, बताइए उत्तर कितना आएगा। कहीं ना कहीं बीस से थोड़ा सा ज्यादा आ रहा है, यही उत्तर होगा। अगर आप कैलकुलेट करें तो दो बार आता है, छब्बीस से कटेगा, फिर चालीस, चालीस का मतलब तेईस, थर्टी नाइन से एक शेष बट रहा है, बटे में तेरह, इतना प्रतिशत का बदल। क्लियर है कैसे यहां पर हमने इसको सॉल्व किया। अब यहां पर जो नेगेटिव साइन आया, ऋणात्मक जैसी संख्या आपको दिख रही है, तो ऋणात्मक संख्या ये बताती है कि हम इस वैल्यू को कम कर रहे हैं। तो successive percentage change जब हम लगा रहे हैं तो यहां पर साइन कन्वेंशंस आपको देखने होंगे कि वैल्यू अगर नेगेटिव आ रही है फाइनल रिजल्ट, इसका मतलब यहां पर कम हो रहा है। और आप सवाल में देख सकते हैं कि बढ़ी हुई संख्या को कितना प्रतिशत कम करना है, यही तो निकालना था, तो नेगेटिव वैल्यू आ रहा है यानी कहीं ना कहीं इतने प्रतिशत से कम करना होगा। ये तो हो गया भाई successive percentage change को यूज करके इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। एक दूसरा तरीका और मैं आपको बता के रख लेता हूं, इसको भी आप समझ के रखेंगे, ठीक है। यहां पर सपोज करिए कि मैंने किसी वैल्यू को बढ़ाया, तो फाइनल वैल्यू और इनिशियल वैल्यू इस तरीके से यदि मैं लिखूं तो पहले मैंने क्या किया, पहले इस केस को मैंने दस से तीस प्रतिशत बढ़ाया। तीस, देखिए तीस प्रतिशत का मतलब तीन बटा दस होता है, थ्री बाय टेन। तीस प्रतिशत का मतलब आप लोग जानते हैं क्या होता है, तीन बाय दस होता है। मतलब इनिशियली यदि दस था तो अब मैंने इसको कितना कर दिया, तो तेरह कर दिया। अब वापस मुझे आना है, मतलब कहीं ना कहीं इस फ्रैक्शन को वापस अगर इनिशियल वैल्यू पे लाना है तो मुझे इसको तीन कम करना होगा, कितने में, तो तेरह में, तो तीन बाय तेरह मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड कहीं ना कहीं इसका उत्तर हो जाएगा, यानी कि तीन सौ बटा तेरह प्रतिशत। क्योंकि कहीं ना कहीं यहां पर ये फॉर्मूला क्या है, ये percentage डिक्रीज का फॉर्मूला होता है, और percentage डिक्रीज का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं डिक्रीज डिवाइडेड बाय प्रारंभिक मूल्य गुणे सौ। और जब हम यहां पर डिक्रीज करते हैं तो कहीं ना कहीं प्रारंभिक मूल्य बड़ा होता है, तो यहां डिक्रीज की जगह पे हम क्या लिखते हैं, initial value minus final value, यानी कि प्रारंभिक मूल्य जो था माइनस अंतिम मूल्य जो था, initial value minus final value multiplied by hundred करने पर यह कहीं ना कहीं इतना ही वैल्यू आएगा, जो कि यहां पर फिर से हमें वही रिजल्ट दे रहा है बी वाला। अब यहां पर नेगेटिव की कोई बात नहीं है क्योंकि ऑलरेडी हम डिक्रीज के में उस चीज का केयर कर, कर ही चुके हैं कि इनिशियल वैल्यू बड़ा होता है माइनस फाइनल वैल्यू कर रहे हैं, तो यहां पर ऑलरेडी वो नेगेटिव वाला चीज को हमने टेकन केयर किया, तो यहां पर नेगेटिव वैल्यू नहीं, ये डिक्रीज percentage ही बता रहा है। तो यहाँ इनिशियल वैल्यू का काम कौन कर रहा है, अब ये रिवर्स हो जाता है ना, ये पहली बार था, फर्स्ट टाइम में ये इनिशियल वैल्यू ये फाइनल वैल्यू था, लेकिन जब वापस हमें करना है तो अब ये इनिशियल वैल्यू हो जाता है और ये फाइनल वैल्यू हो जाता है, क्योंकि हमें अब जो वापस आने की बात हो रही है उस केस में हमें इस वैल्यू से स्टार्ट करके इस वैल्यू में आना है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं initial value final value interchange हो गए। ये अप्रोच मैंने आपको शुरुआती वीडियोस में बताया था, ठीक। अभी हम यहाँ पर एक नया अप्रोच सीख चुके हैं जो कि कहीं ना कहीं आपके percentage change, successive percent change का फॉर्मूले से है। अगला सवाल दिया हुआ है, ए की इनकम जो है दस प्रतिशत ज्यादा है बी के इनकम से, तो how much percent is B's income less than A का इनकम। मतलब ए और बी दो व्यक्ति हैं, ए और बी जो है दो व्यक्ति है, ए की इनकम जो है बी से कितना ज्यादा है, तो दस परसेंट ज्यादा है। तो आपसे ये पूछ रहा है कि बी की इनकम ए से कितना कम है, तो सिंपल सी बात है कि आपने पहले तो इस चीज को दस प्रतिशत बढ़ा दिया, फिर आप बोल रहे हो कि कितना परसेंट और कम करेंगे कि कहीं ना कहीं इसमें वापस आ जाए, तो दो बार में ये जो वैल्यू है ये कहीं ना कहीं नेट चेंज तो जीरो परसेंट का ही हुआ इसमें, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप यहां से इस चीज को बढ़ा रहे हैं और पूछ रहे हैं ये इससे कितना परसेंट कम है, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा लैंग्वेज चेंज करके बोल रहा हूं कि इसको कितना प्रतिशत कम किया जाए कि वापस प्रारंभिक मूल्य आए। मतलब दो बार में आपका जो है percentage चेंज नेट जीरो हो गया। तो percentage नेट चेंज क्या होता है, तो ये होता है भाई x plus y plus X Y by hundred, जिसमें से percentage नेट तो जीरो है, x को हमने दस परसेंट से बढ़ाया, मतलब दस प्लस में आएगा, फिर y आएगा, प्लस दस वाई बाय हंड्रेड होगा, यानी y बाय दस। मतलब कि इन दोनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं इलेवन वाई बाय टेन आ रहा है, और इस दस को दूसरे तरफ भेजोगे तो माइनस का दस हो जाएगा। मतलब y का मूल्य क्या है, माइनस ऑफ सौ बटा ग्यारह, और माइनस ऑफ सौ बटा ग्यारह का मतलब सीधा सीधा नौ एक बटा ग्यारह प्रतिशत आप लोग मार्क कर सकते हैं। इसका वैल्यू हमने पहले वीडियो में याद करके रखा है, ठीक है। निन्यानवे से कटेगा पूरा, एक का शेष बच गया तो नौ एक बटे ग्यारह प्रतिशत।
दूसरा केस क्या था कि आप इसमें रेशियो अप्रोच से सॉल्व करना चाहते हैं तो 10% का मतलब क्या होता है, 1/10 होता है। मतलब अगर प्रारंभिक मूल्य इसको मैं 10 मानूं तो कहीं ना कहीं ये 1 से बढ़ाओगे तो यहां पर 11 आ जाएगा। अब आपसे पूछ रहा है कि 11 से कितना कम है बी, तो आप देख रहे हैं कि एक कम है, लेकिन जब percentage डिक्रीज निकालना है तो ये एक कम किसके रेफरेंस में पूछ रहा है, तो 11 के रेफरेंस में। तो यहाँ एक बटे ग्यारह मल्टीप्लाइड बाय सौ करोगे तो कहीं ना कहीं nine one by eleven percentage उत्तर हो जाएगा। यहां तक बातें समझ में आ गई कैसे हम यहां पर सॉल्व कर रहे हैं successive percent change से या नॉर्मल तरीके से जो हमने पहले सीखा हुआ है। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है how much percentage will the area of a rectangle exceed if its length is increased by 11 percentage and breadth is increased by 9 percentage. एक आयत के क्षेत्रफल को कितना प्रतिशत बढ़ जाएगा बताना है हमें यदि लंबाई को 11% और चौड़ाई को 9% बढ़ा दी जाए। देखिए successive percentage change तो हमने सीख लिया, लेकिन इसको कहां कहां अप्लाई करना है ये हमने नहीं सीखा। तो देखिए मैं आपको यहां पर एक छोटा सा रिजल्ट बता के रखता हूं, आप इसको याद रखेंगे। ठीक है, successive percentage change के एप्लीकेशन की यदि हम बात करें, successive percentage change के एप्लीकेशन की बात करते हैं, तो successive percentage change की एप्लीकेशन की मैं अभी बात करूंगा कि कहां कहां हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। यदि a बराबर है b into C into D into E, इस तरीके से जब कोई वैल्यू आपको दिया हुआ है, ठीक, या फिर तीन वैल्यूज हम ले लेते हैं, तीन से ज्यादा आपके एग्जाम में सक्सेसिव percentage चेंज आने की उम्मीद नहीं है। ठीक है, यदि यहां पर मैं इस तरीके की वैल्यूज ले रहा हूं कि अगर कुछ चीज फॉर्मूले में है और इस फॉर्मूले में मल्टीप्लीकेशन चल रहा है, यानी कि जैसे a जो है ये बराबर है b multiplied by c multiplied by d, इस तरीके के मल्टीप्लीकेशन में वैल्यू चल रही है। यदि आप इस b को x परसेंट से चेंज करेंगे और इस c को y परसेंट से चेंज करेंगे और d को z percentage से चेंज करेंगे तो कहीं ना कहीं जो a है ये आपका percentage नेट से चेंज होगा। Percentage नेट का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं, x plus y plus z plus x y plus y z plus z x divided by 100 plus आ जाएगा x y z divided by 10,000। इस तरीके से वैल्यू जो है कहीं ना कहीं आपका आएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है कैसे हमको यहां पर percentage नेट चेंज लगाना है successive percentage change में। जब भी कोई फॉर्मूला दिखे a बराबर b into C into D, तो यहां पर ये successive percent change का फॉर्मूला आप लोग लगा सकते हैं। यदि आपको ये फॉर्मूला याद नहीं हो रहा है तो घबराइए मत, मैं इसके बिना भी आपको मैं बता दूंगा, बिना फॉर्मूले भी आप इसको कर सकते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो फॉर्मूला है अगर आप याद रखेंगे तो आपके एग्जाम में कुछ क्वेश्चंस जो है बहुत तेजी से सॉल्व हो जाते हैं इस अप्रोच से, और कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जो इस अप्रोच के बगैर दूसरा एक और अप्रोच होता है, इनिशियल वैल्यू फाइनल वैल्यू वाला, वो भी मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, उससे भी सॉल्व बड़े जल्दी से हो जाता है। ठीक है, तो दोनों चीजें हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए आते हैं वापस।
इस सवाल में जो कह रहा है कहीं ना कहीं जो है लेंथ को हमने बढ़ाया 11% से, ब्रेड्थ को बढ़ाया 9% से, तो इस आयत के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत का बदलाव होगा आपसे पूछा जा रहा है। तो जब भी आयत के क्षेत्रफल यानी मेंसुरेशन का फॉर्मूला आपको जानना जरूरी है, क्योंकि मेंसुरेशन के हर एक फॉर्मूले से आपका सवाल बन सकता है इस प्रकार का। तो सारे फॉर्मूले मेंसुरेशन के इंपॉर्टेंट है जो कि आपको मेंसुरेशन में कवर करा दिया जाएगा। अभी मैं डिस्कशन करूंगा यहां पर percentage के पर्सपेक्टिव से। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल की यदि मैं बात करूं तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, लंबाई इंटू चौड़ाई। आपको क्या कहा गया कि लेंथ को हम बढ़ा रहे हैं दस ग्यारह प्रतिशत से हम लेंथ को बढ़ा रहे हैं और ब्रेड्थ को हम बढ़ा रहे हैं 9% से। तो जब भी आपने देखा कि ये एक्स परसेंट से चेंज हो रहा है, ये वाई परसेंट से चेंज हो रहा है, तो ये जो है कहीं ना कहीं percentage नेट से चेंज होगा। और percentage नेट चेंज का मतलब x plus y plus x y by hundred, जिसमें कहीं ना कहीं आपके वैल्यू अगर इंक्रीज हो रहा है तो प्लस, डिक्रीज हो रहा है तो माइनस लिखना है। तो कहीं ना कहीं एक्स का काम ये 11 कर रहा है और वाई का काम ये 9 कर रहा है, और क्योंकि दोनों के दोनों हम बढ़ा रहे हैं, लंबाई भी बढ़ाई जा रही है, चौड़ाई भी बढ़ाई जा रही है, तो यहाँ दोनों में धनात्मक अंक लगेगा, यानी कि पॉजिटिव इंटीजर्स डालना होगा। मतलब कि ये 11 प्लस 9 हो गया 20, प्लस 11 इंटू 9 हो जाएगा निन्यानवे बटा सौ। मतलब कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो 20.99% जो है इतने percentage का चेंज होगा, और प्लस में है तो यहां पर इंक्रीमेंट हो जाएगा। तो बी इस सवाल का सही उत्तर है। ये बात समझ में आ गई कैसे हम इसको सॉल्व कर रहे हैं using formula of successive percentage change. अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि बिना successive percentage change के फॉर्मूले इसको कैसे सॉल्व करें, तो उसके लिए भी मैं आपको एक अप्रोच बता के रखता हूं। ये सारी चीजें जो है इसको हम एक्सप्रेस करने लगेंगे इस फॉर्मेट में, फाइनल वैल्यू बटे इनिशियल वैल्यू के फॉर्मेट में, यानी कि एरिया का भी प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य हम यहां पर लिखेंगे, जिसमें हर जो होगा वो आपका प्रारंभिक मूल्य होगा, इसका जो अंश होगा वो अंतिम मूल्य होगा। यानी कि जैसे लेंथ और ब्रेड्थ मल्टीप्लीकेशन में, तो लेंथ का डिनोमिनेटर में वो लिखेंगे जो इसका इनिशियल वैल्यू है, और इसके न्यूमरेटर में वो लिखेंगे जो फाइनल वैल्यू है। ठीक है, इस तरीके से देखते हैं। तो एरिया की यदि मैं बात करूं, एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है। इस लेंथ में प्रारंभिक मूल्य कितना है, अगर आप 11% से इसे बढ़ा रहे हैं तो अगर ये 100 होगा पहले तो कहीं ना कहीं 11% से बढ़ाने पर ये 111 हो जाएगा, और दूसरे वैल्यू को यदि मैं 9% बढ़ा रहा हूं तो अगर ये 100 है तो बढ़ने के बाद 109 हो जाएगा। मतलब उत्तर क्या है, तो यहां पर प्रारंभिक मूल्य जो है वो कहीं ना कहीं 100 इंटू सौ है, अंतिम मूल्य जो है कहीं ना कहीं 111 इंटू एक सौ नौ है। 111 इंटू एक सौ नौ का शॉर्ट ट्रिक क्या है कि आप यहां पर 110 का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर ऐसा लिख लें, क्योंकि मिडिल वैल्यू माइनस का स्क्वायर माइनस एक करने पर आ जाएगा। तो मिडिल वैल्यू का स्क्वायर यानी one two one double zero minus one करोगे तो one two zero nine nine. ये चीज मैंने बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक में बताया है, तो मैं यहां रिपीट नहीं करूंगा। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने का वैल्यू जो है one two zero nine nine बटे में सौ इंटू सौ है। इसमें से एक सौ को मैं हटाकर यहां पर डेसिमल चढ़ा लेता हूं दो पॉइंट के बाद, तो कहीं ना कहीं अगर प्रारंभिक मूल्य 100 था एरिया का प्रारंभिक मूल्य, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एरिया का वैल्यू बता रहा है, तो एरिया का प्रारंभिक मूल्य यदि 100 था तो 100 से बढ़कर कितना हो गया, तो 20.99। तो आप लोग देख रहे हैं कि इसमें बढ़ोतरी हो रही है 20.99 की, और किसमें बढ़ोतरी हो रही है, तो 100 में, और 100 में जितना बढ़त होता है उसी को तो प्रतिशत कहते हैं, मतलब डायरेक्टली हम कह सकते हैं कि ये 100% बढ़ा। अब देखिए, अगर आपको पॉसिबल हो रहा है कि अगर डिनोमिनेटर को 100 बनाया जाए तो आप बिल्कुल उसको 100 बनाइए, क्योंकि डायरेक्टली आपको पता चल जाता है कि यहां पर 20.99% का इंक्रीज हो रहा है। लेकिन कभी-कभी ऐसे वैल्यूज हो जाते हैं जैसे 3 हो गया, 9 हो गया, 11 हो गया, या ऐसा कोई प्राइम नंबर दो, 2 और 5 से अलग है, जिस केस में आप इसको 100 नहीं बना पाते। तो उसमें घबराने की क्या बात है, आपके पास प्रारंभिक मूल्य है इनिशियल वैल्यू जो कि इसका डिनोमिनेटर होगा, आपके पास फाइनल वैल्यू है जो कि है इसका न्यूमरेटर, जो कि ठीक है। तो अगर प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य आपके पास है तो आप डिटरमाइन कर ही सकते हैं कि इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, और साथ ही साथ आप ये भी बता सकते हैं कि percentage इंक्रीज हो रहा है कि percentage डिक्रीज हो रहा है। तो ये जो अप्रोच है without formula using successive percentage change, लेकिन यहां पर आपको मल्टीप्लाई करना पड़ता है फटाफट। तो अगर वैल्यूज आपके फ्रेंडली ना हो कि ऐसा मल्टीप्लीकेशन आ जाए कि जो बहुत बड़ा वैल्यू है, तो कहीं ना कहीं आपका कैलकुलेशन बढ़ जाता है, उस केस में ये फॉर्मूला आपको जल्दी रिजल्ट दे देता है। ठीक है, चलिए, तो मैंने दोनों बातें बता दी कि विथ फॉर्मूला और विदाउट फॉर्मूला कैसे इसको फटाफट करना है successive percentage change के क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, radius of a sphere is increased by 140 percentage, what is the percentage in the volume. एक गोले के व्यास को यदि हम बढ़ा देते हैं 140% से, तो बताना है कि उसके आयतन में कितने प्रतिशत का चेंज होगा। तो यहां पर इसको थोड़ा चेंज कर लेते हैं, ये व्यास नहीं होगा, त्रिज्या होगा, ठीक है, त्रिज्या। वैसे उत्तर में कोई चेंज नहीं होगी, आप चाहे त्रिज्या कहें या आप इसको व्यास कहें, क्योंकि त्रिज्या जो होता है वो ट्वाइस are होता है, और वॉल्यूम में कहीं ना कहीं डायमीटर के ऊपर देख लिया जाए या रेडियस के ऊपर देख लिया जाए, दोनों में उत्तर आपका सेम ही आएगा, क्योंकि वॉल्यूम जो होता है कहीं ना कहीं इसका घन होता है, यानी रेडियस का भी घन और कहीं ना कहीं डायमीटर के भी घन के फॉर्मेट में आप उसके वॉल्यूम को लिख सकते हैं, यानी आयतन को एक गोले के। और जब हम घन की बात कर रहे हैं, मतलब तीन बार, थ्री टाइम्स आप इसको इतने प्रतिशत से बढ़ाएंगे, ठीक। तो इसको सॉल्व करते हैं। रेडियस ऑफ अ स्फीयर, अगर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये होता है आपके घन के आयतन का फॉर्मूला। लेकिन अगर यहां आर क्यूब है, इस आर क्यूब का मतलब है कि आपने आर को तीन बार मल्टीप्लाई किया, तो प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य की जब बारी आएगी तो आपको यह समझना होगा कि यहां पर प्रारंभिक मूल्य जो है उसमें हमने एक बार 140% इसको भी बढ़ाया, 140% इसको भी बढ़ाया, 140% इसको भी बढ़ाया। तो पहले आप percentage नेट फॉर्मूले से लगाएंगे तो आपका ये वैल्यू चेंज कितना हो रहा है, वॉल्यूम समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसका फॉर्मूला होता है x plus y plus z plus यहां से आएगा x y plus y z plus z x बटे में 100 आ जाएगा और प्लस में यहां पर आ जाएगा एक्स वाई जेड बटे में दस हजार आ जाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए अब इसका वैल्यू निकालना है तो x यानी कि ये, ये भी आपका जो बढ़ रहा है वो चालीस परसेंट, एक सौ चालीस percentage से बढ़ रहा है, ये भी आपका एक सौ चालीस percentage से बढ़ रहा है, ये भी आपका एक सौ चालीस परसेंट से ही बढ़ रहा है, यानी तीनों के तीनों एक सौ चालीस percentage से यदि बढ़ रहे हैं तो तीनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं वैल्यू आ जाएगा one forty plus one forty plus one forty, जो कि हो जाएगा फोर हंड्रेड ट्वेंटी। ठीक, प्लस में करोगे तो one forty into one forty, चौदह सौ इंटू चौदह सौ मल्टीप्लाई, सॉरी फोर्टीन, एक सौ चालीस इंटू एक सौ चालीस मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं one nine six zero zero आएगा। एक बार, दो बार और तीन बार ये वैल्यू आएगा, मतलब यहां पे मैं तीन मल्टीप्लाइड बाय one nine six double zero इस तरीके से लिख सकता हूं, बटे में सौ आ जाएगा। प्लस ला, लास्ट में यहां पर एक सौ चालीस इंटू एक सौ चालीस इंटू एक सौ चालीस लिखना होगा, यानी कि चौदह का क्यूब जो होता है वो होता है टू सेवन फोर फोर और ट्रिपल जीरो यहां पर आ जाएगा और बटे में यहां पर दस हजार आ जाएगा। ठीक है, तो बताइए भाई कितना परसेंट से इंक्रीज हो रहा है। चार जीरो है तो तीन चार तीन जीरो तो इससे कट जाएंगे, एक जीरो जो है कहीं ना कहीं यहां पर डेसिमल वैल्यू लगा देगा, ये दो जीरो इससे कट जाएंगे, मतलब ओवरऑल देखा जाए तो यहां से चार सौ बीस आ रहा है, फोर हंड्रेड ट्वेंटी। तीन से इसको मल्टीप्लाई करोगे तो तीन सौ प्लस नब्बे है यहां पर तो दो सौ सत्तर प्लस छह है यहां पर तो कहीं ना कहीं अट्ठारह आ जाएगा। ये इसका मल्टीप्लीकेशन हो गया एक सौ छियानवे का। ऐसा भी देख सकते हैं दो सौ में चार कम है तो छह सौ में कहीं ना कहीं बारह कम हो जाएगा, छह सौ में बारह कम, छह सौ में बारह कम यानी कि फाइव एटी एट इसका मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा। ठीक है, twenty seven two seventy four है तो यहां पर two seven four point four जो है इसका टोटल इंक्रीमेंट होगा, यानी चार यहाँ पे बारह आ जाएगा। ठीक है, ये तीन प्लस आठ अट्ठारह हो गया, यहाँ पे पांच पांच और बारह आ रहा है, मतलब one two eight two point four, one two eight two point four यानी कि इतने प्रतिशत का आपका जो है चेंज होगा यहाँ पर, इस चीज को आपको समझना होगा। ठीक है, तो ये तो हो गया विथ फॉर्मूला कि x plus y plus z का x प्रतिशत y प्रतिशत z प्रतिशत से चेंज करने के बाद successive percentage change के फॉर्मूले से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, एक तरीका। दूसरे तरीके की मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं आपको बस ये पता होना चाहिए कि आपके आयतन का फॉर्मूला क्या है और आपका मल्टीप्लिकेशन देखा जाएगा यहाँ पे कि कितने तेजी से आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं वैल्यूज जो आएंगे। ठीक है, तो दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूं कि प्रारंभिक मूल्य, वॉल्यूम का प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य की मैं बात करूं तो पहले ये फोर बाय थ्री पाई जो है ऊपर नीचे दोनों जगह फोर बाय थ्री पाई और फोर बाय थ्री पाई ही रहेगा, तो इसमें तो कोई परिवर्तन हो नहीं रहा है। जो परिवर्तन हो रहा है वो तो रेडियस में हो रहा है ना। रेडियस में भी यदि देखा जाए तो ये एक सौ चालीस परसेंट से बढ़ रहा है। एक सौ चालीस परसेंट से बढ़ाने का मतलब पहले सौ है, सौ में एक सौ चालीस बढ़ाओगे तो दो सौ चालीस आ जाएगा। अगले वाले में भी अगर ये सौ है तो एक सौ चालीस प्रतिशत बढ़ाओगे तो दो सौ चालीस आ जाएगा। इसमें भी अगर ये सौ है एक सौ चालीस percentage बढ़ाओगे तो दो सौ चालीस आ जाएगा कहीं ना कहीं।
तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। ये four by three pi, four by three pi को हटा देते हैं, ठीक है। एक दो तीन जीरो तो इसी को काटे में चले जाएंगे। चौबीस का क्यूब कितना होता है, चौबीस का क्यूब होता है one three eight to four, ठीक है, ये चौबीस का क्यूब होता है। और इसमें भी यदि देखा जाए तो नीचे जो है वैल्यू कहीं ना कहीं आपका है एक दो तीन चार, दस हजार है, ठीक है, एक हजार वैल्यू जो है कहीं ना कहीं नीचे दिया हुआ है। अब इसमें आपको अगर डिनोमिनेटर को जीरो बनाना है, डिनोमिनेटर को जीरो बना मतलब सौ बनाना है, तो कहीं ना कहीं एक जीरो को हटाना होगा। एक जीरो को हटाऊंगा तो डेसिमल यहां पे कहीं ना कहीं लग जाएगा। अब आप खुद ही बताइए कि हमने डिनोमिनेटर को बढ़ाया तो कितने वैल्यू से बढ़ाया। आप लोग देख पा रहे हैं यहां पर हमने डिनोमिनेटर को बढ़ाया, सौ था, इससे इतना हो गया, मतलब एक बारह सौ, one two eight two point four से बढ़ा रहे हैं सौ में, और जब इतना आप सौ में बढ़ा रहे हैं तो percentage भी इतना ही होगा, तो उत्तर जो है कहीं ना कहीं फिर से डी ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई आप लोगों को? तो ये आपका सेकेंड तरीका है कि without formulae of successive percentage change, इस फॉर्मूले को तो आपको पता होना ही पड़ेगा। successive percentage change लगाने के पहले मेंसुरेशन के सारे फॉर्मूले आपको पता होना ही चाहिए, क्योंकि मेंसुरेशन के किसी भी फॉर्मूले के ऊपर आधारित ये क्वेश्चन बनाया जा सकता है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि मेंसुरेशन के सारे फॉर्मूले तो आपको पता ही होने चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, यहां पर दिया हुआ है अ नंबर, एक संख्या को पहले हमने क्या किया दस प्रतिशत और फिर बीस प्रतिशत से इसमें वृद्धि की गई, बाद में जो प्राप्त संख्या थी उसको दस तीस प्रतिशत से फिर भी घट, फिर से घटा दिया गया। तो मूल संख्या में कुछ कुल वृद्धि या प्रतिशत कमी क्या है यह ज्ञात करनी है, मतलब इंक्रीज हुआ कि डिक्रीज हुआ दोनों आपको बताना है यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे दोनों अप्रोच से आपको बताऊंगा। पहले क्या बताया गया, देखिए यहाँ पर एक नंबर को पहले दस परसेंट से बढ़ाया, फिर बीस परसेंट से बढ़ाया, फिर हमने यहाँ पर तीस परसेंट से कम किया, मतलब ये नेगेटिव वैल्यू होगा, बाकी दोनों पॉजिटिव वैल्यू होंगे। What is the net increase और decrease percentage in the original number बताना है। तो percentage नेट चेंज का फॉर्मूला लगाएंगे यहां पर, जो कि होता है x plus y plus z plus x y plus y z plus z x, ठीक है, और बटे में यहाँ हंड्रेड आता है। लास्ट में आपका जो है कहीं ना कहीं एक्स वाई जेड होता है, लेकिन यहाँ पे डिवाइडेड बाय दस हजार हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला है जिसमें कि आपका जो x है एक पॉजिटिव वैल्यू है, तो x का हम यहाँ पर टेन डालेंगे, y के जगह पे हम डालेंगे ट्वेंटी और z के जगह पे हम डालेंगे माइनस का थर्टी। ये चीज हमें यहाँ पर डालना होगा। अब देखिए इस वैल्यूज को डालने के बाद एक खूबी ये है कि x plus Y दस प्लस बीस था, साथ में तीस को काटने के बाद कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा आपका जीरो बन जाएगा। सेकेंड वाले वैल्यू की बात करें तो दस इंटू बीस करने पर दो सौ, बीस इंटू तीस करने पर छह सौ आ रहा है, लेकिन माइनस का छह सौ होगा।
और 30 इंटू दस करने पर 300 आ रहा है, लेकिन माइनस का 300 होगा और डिवाइडेड बाय नीचे यहाँ पर 100 बनेगा, ठीक। और प्लस किया जाए तो यहाँ पर 10 तो पॉजिटिव में था, 20 भी पॉजिटिव में था, लेकिन z जो है कहीं ना कहीं माइनस का 30 होगा और डिवाइडेड बाय 10,000 इस तरीके से वैल्यू आ जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं आप लोग क्लियरली देख सकते हैं कि वैल्यू नेगेटिव आ रही है, वैल्यू ओवरऑल तो नेगेटिव ही आएगी, मतलब इंक्रीज वाला जो ऑप्शन है ये तो आपका गलत है, ना ही यहाँ पर नो इंक्रीज नो डिक्रीज होगा, क्लियरली डिक्रीज हो रहा है। अब ये 7.6% से डिक्रीज हुआ कि 9.5% से डिक्रीज हुआ, वो ये वैल्यूज हमको बता देंगे। आप देख पा रहे हैं कि 200 में हमने 900 कम किया, 200 में 900 कम करने का मतलब माइनस का 700, और माइनस के 700 में भी डिवाइडेड बाय 100 है, यानी कहीं ना कहीं माइनस का 7 आएगा यहाँ पर पहले वाले वैल्यू में। तो मैं यहाँ पर पहले वाले वैल्यू में माइनस का 7 लिखता हूँ, ठीक है। प्लस अगर देखा जाए तो यहाँ पर तीन जीरोस तो डायरेक्टली कट जाएंगे, 1 2 3 वैल्यूज डायरेक्टली कट गए, और कहीं ना कहीं 6 आ रहा है, माइनस का 6 है और डिवाइडेड बाय 10 भी है, यानी माइनस ऑफ 0.6 आएगा यहाँ से, माइनस 0.6 यानी माइनस सेवन पॉइंट सिक्स आ रहा है percentage में, यानी कहीं ना कहीं हम लगभग 7.6% से इसे कम कर रहे हैं। तो ये वाला ऑप्शन भी कट गया, केवल जो ऑप्शन बचेगा वो कहीं ना कहीं आपका बी बचेगा। क्लियर? ये हो गया successive percent change के फॉर्मूले से कैसे इसको सॉल्व करना है। विदाउट फॉर्मूले यदि आप जाना चाहते हैं तो वो भी तरीका मैं आपको बता के रख लेता हूं, आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। इसमें विदाउट फॉर्मूले क्या होगा कि फाइनल वैल्यू और इनिशियल वैल्यू का आपको इस तरीके से एक बनाना होगा कि फाइनल वैल्यू आपके न्यूमरेटर में, इनिशियल वैल्यू डिनोमिनेटर में। मतलब अगर कोई वैल्यू को 10% बढ़ाने का मतलब पहले 10 था तो अब 11 हो गया, क्योंकि 10% का मतलब आप सब आप जान ही चुके होंगे कि 1/10 होता है। 20% का मतलब क्या होता है तो 1/5 होता है। कहने का मतलब यदि ये इनिशियली 5 था, अगर आप इसको 1/5 से बढ़ा रहे हैं तो फाइनली 6 हो जाएगा। और लास्ट वाले वैल्यू में आप लोग देख रहे हैं कि 30% कम करना मतलब 10 है तो अब ये 7 बन जाएगा, ठीक। अब इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। आप चाहें तो इसको 10 और 20 लिखने पर भी, यानी 12 और 10 लिखने लिख भी सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं वैल्यू आपके फ्रेंडली रहेगा, नीचे 1000 आएगा जो कि ज्यादा आसान है कैलकुलेशन के लिए, ठीक। यदि इसको कैलकुलेट करूं तो सात इंटू ग्यारह सेवेंटी सेवन होता है। इसमें यदि मैं 12 से मल्टीप्लाई करूं तो फोर एटी फोर आएगा और 84 में 4 जोड़ने पर 92 आ रहा है, ठीक है, यानी कि कहीं ना कहीं 92.4 आ रहा है वैल्यू। 92.4, सॉरी 924 डिवाइडेड बाय दस एक हजार है। इसमें से मैं एक जीरो को हटाऊंगा तो कहीं ना कहीं एक डेसिमल यहां पे लग जाएगा। तो एक जीरो को हटाने पर यह हो रहा है फायदा कि कहीं ना कहीं ये वैल्यू जो है 100 हो गया डिनोमिनेटर और ऊपर वाला वैल्यू जो है 92.4 हो गया। आप लोग देख पा रहे हैं कि 100 में कितना कम हो रहा है तो 7.6 कम हो रहा है, और अगर 100 में इतना कम हुआ यानी कहीं ना कहीं डिक्रीज होगा 7.6 percentage से। तो आप लोग देख पाते हैं कि यहां पर बी जो है सवाल का उत्तर है। विदाउट यूजिंग एनी फॉर्मूला आप डायरेक्टली इसको डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में एक्सप्रेस करके भी इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
Length of a cuboid is increase by 25% और ब्रेड्थ जो है उसको हमने इंक्रीज किया बारह percentage से, तो how much percentage its height should be decreased so that the volume is increased by only twenty percentage. अब देखिए घनाभ की लंबाई को 25% बढ़ाई गई और साथ में चौड़ाई को 12% बढ़ा दी जाती है। ऊंचाई को कितने प्रतिशत कमी लानी होगी कि आयतन जो है केवल केवल 20% से बढ़े। तो देखिए यहां पर इस फॉर्मूले को लगाने के लिए आपके पास घनाभ का फॉर्मूला होना चाहिए उसके आयतन का। घनाभ कुछ इस प्रकार से दिखता है जिसकी लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है और हाइट होती है। ये लेंथ है, ब्रेड्थ है और हाइट है। इस घनाभ की वॉल्यूम जो होती है वो कहीं ना कहीं होती है length into breadth into height, यानी तीनों वैल्यूज को मल्टीप्लाई कर देना। अब सवाल में बोला क्या गया है, सवाल में बोला गया कि आपने लेंथ को बढ़ाया है भाई 25% से बढ़ाया, और साथ में बोला गया कि ब्रेड्थ को भी हमने बढ़ाया है, ब्रेड्थ को केवल 12% से बढ़ाया, लेकिन और बोल रहा है कि इसके वॉल्यूम में 20% की बढ़ोतरी होनी चाहिए, तो बताइए हाइट में क्या होगा। अब इसमें आप या तो successive percentage change से इसको सॉल्व करेंगे, जिसको मैं आप यहां बता देता हूं कि ये percentage नेट जो है वो आपका हो जाएगा 20, एक वैल्यू x हो जाएगा, एक वैल्यू y हो जाएगा। Z को आप ले सकते हैं कि z का एक वेरिएबल रहेगा जिससे आप z को कैलकुलेट करके बता सकते हैं कि z का वैल्यू क्या रहा है। यहां से ऑप्शन में से कोई एक वैल्यू आना चाहिए। एक तरीका यह है कि आप successive percentage नेट का फॉर्मूला जो है x plus y plus z, उस फॉर्मूले में z को एज it is रखेंगे, x और y की जगह 25 और 12 डाल के इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैं अभी आपको डायरेक्ट दूसरा तरीका बताऊंगा क्योंकि वो ज्यादा तेज है। यहां पर इस वॉल्यूम को अगर मैं पहले 100 ले लूं तो कहीं ना कहीं अब 20% से बढ़ेगा तो 120 हो जाएगा। लेंथ को यदि मैं 100 ले लूं तो बाद में बढ़कर ये कितना हो गया, 125 हो गया। मल्टीप्लाइड बाय ब्रेड्थ है तो ब्रेड्थ को यदि मैं 100 ले लूं तो ये बढ़कर अब कितना हो गया, तो 112 हो गया है। और हाइट के बारे में मुझे पता करना है तो हाइट को मैं एज it is रख लेता हूं और देखते हैं कि हाइट का जो वैल्यू आ रहा है उसके डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर में क्या है। यानी इस वेरिएबल जो h है, जो कि इसका हाइट है, इस घनाभ का ऊंचाई है, इसका हम देख लेते हैं कि भिन्न क्या आ रहा है और इस भिन्न के अंश और हर से हमें पता चल जाएगा कि इस ऊंचाई में पहले क्या मान था और बाद में क्या मान था। तो इनिशियल वैल्यू फाइनल वैल्यू आ जाएगा इससे, जिससे हम बता सकते हैं कि percentage इंक्रीज हुआ कि डिक्रीज हुआ। ठीक है, तो आइए सॉल्व करते हैं। यदि मैं इसको सॉल्व करने जाऊं तो 25 से काटने पर यह 5 और ये 4 बन जाएगा, 4 से काटने पर ये 28 होगा, 28 को 4 से काटूंगा तो ये 7 बन जाएगा और ये बन जाएगा आपका 30 कहीं ना कहीं, और 5 से इसको काटने पर ये 6 बन जाएगा। मतलब कुल मिला के यदि देखा जाए और इस 100 को 100 से काटा जा सकता है ना, इस 100 को इस 100 से काटा जा सकता है। मतलब कुल मिला के देखा जाए तो हाइट में जो वैल्यू आ रहा है हमारे पास, हाइट का वैल्यू आ रहा है 6/7। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है कि हम सारी कैलकुलेशंस करने के बाद देख रहे हैं ये 7 यहाँ पे था तो ये दूसरे तरफ नीचे आ जाएगा, 6 न्यूमरेटर में रहेगा। मतलब कहने का ये तात्पर्य हुआ कि हाइट का प्रारंभिक मूल्य सात है तो अंतिम मूल्य छह है, यानी कुल मिलाकर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो अगर ये इनिशियल वैल्यू है, ये फाइनल वैल्यू है, आप लोग जानते हैं percentage डिक्रीज निकालने का तरीका, जिसमें आप क्या करते हैं, तो हम करते हैं भाई कितना डिक्रीज हुआ, एक का डिक्रीज हुआ डिवाइडेड बाय कितने में डिक्रीज हुआ, तो हमेशा प्रारंभिक मूल्य में जो कि सात है यहाँ पर, और सात मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करोगे तो कहीं ना कहीं चौदह दो बटे सात प्रतिशत की कमी हो रही है, चौदह दो बटे सात परसेंट का डिक्रीज हुआ। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं ये भी छप्पन नंबर का सवाल आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the price of petrol is increased by 19% and Sunita intends to spend only an additional amount of 12% petrol, what should be the reduced quantity of petrol purchased nearest to an integer? यदि पेट्रोल की कीमत को 19% तक बढ़ा दी जाती है, साथ ही साथ सुनीता जो है पेट्रोल को केवल 12% की अधिक खर्च करना चाहती है, तो वह प्रतिशत कितने प्रतिशत खरीदे जाने वाले, मतलब कि जो कितने प्रतिशत खरीदे जाने वाले पेट्रोल को पूर्णांक के करीब कम कर किया जाए, मतलब अपनी खरीदी को कितना कम ये करे, ये यहाँ पर बताया जा रहा है। अब देखिए इसमें इस क्वेश्चन में एक फार्मूला छुपा हुआ है, वो फार्मूला है expenditure equal to price into consumption. आप लोग नोट कर सकते हैं इस फार्मूले को। एक्सपेंडिचर बराबर होता है, एक्सपेंडिचर बराबर होता है price into consumption, price into consumption. ठीक है, इस फॉर्मूले को नोट डाउन करिए, यानी कि जो खर्च है, या आप इसको व्यय भी लिख सकते हैं, खर्च या फिर व्यय भी आप लिख सकते हैं, बराबर क्या है, जो कीमत है पेट्रोल की, ठीक है, कीमत गुणे क्या करोगे तो जो खपत हो रही है। अब ये फॉर्मूला मैंने लिखा तो ऐसा क्यों लिखा, इसको आप समझने की कोशिश करिए। जैसे कि एक एग्जाम्पल के जरिए मैं आपको समझाऊंगा। यहां पर मान लीजिए कि एक महीने में आपने, आपने कितना, सपोज करिए कि आपने 9 लीटर पेट्रोल आपने खर्च किया, तो सपोज करिए आपके 9 लीटर की पेट्रोल का कंजम्पशन हो गया, यानी खपत हो गई कहीं ना कहीं। और प्राइस ऑफ पेट्रोल को मान लेते हैं 100 रुपया चल रहा है, 100 रुपया प्रति लीटर, तो ये आपका कीमत है। तो आपकी खर्च कितनी हो गई अगर आप महीने में 9 लीटर पेट्रोल कंज्यूम कर रहे हैं, साथ में अगर आपका 100 रुपए प्रति लीटर का पेट्रोल का दाम है, तो कहीं ना कहीं आपका खर्च यहां से कितना हो जाएगा, 900 रुपए होगा कि नहीं होगा, बताइए सभी लोग। अगर 100 रुपए प्रति लीटर प्राइस है, कीमत है, साथ में 9 लीटर का कंजम्पशन है, तो दोनों को गुणा करने पर कहीं ना कहीं कितना आ जाएगा, 900 रुपए का आपका खर्च हो जाएगा। यही फॉर्मूले से ये बना हुआ है। ठीक है, फॉर्मूला समझ में आ गया कॉन्सेप्चुअली कैसे बना है। एक्सपेंडिचर बराबर होता है प्राइस इंटू कंजम्पशन, और जहां पे भी मल्टीप्लीकेशन चल रहा है ऐसे फॉर्मूले में यदि successive percentage change का क्वेश्चन बन जाए, जैसे यहां बना हुआ है, तो अगर आप इस प्राइस को एक्स प्रतिशत से बदलेंगे, कंजम्पशन को वाई प्रतिशत से बदलेंगे, तो कहीं ना कहीं एक्सपेंडिचर जो है percentage नेट से चेंज होगा। और वही चीज यहां पर आपको इस सवाल में देखना है कि क्या चेंज हो रहा है, क्या चेंज नहीं हो रहा है और क्या फाइंड करना है। एक्स एक्सपेंडिचर बराबर प्राइस इंटू कंजम्पशन होता है। ठीक, यहां पे बोला गया कि प्राइस ऑफ प्राइस को हमने 19% बढ़ाया, मतलब इसको हम क्या कर रहे हैं तो 19% बढ़ा रहे हैं।
ठीक। और एडिशनल जो स्पेंड करना चाहती है सुनीता वो केवल बारह percentage है। बताइए, कहीं ना कहीं प्राइस तो उन्नीस परसेंट बढ़ गया है लेकिन खर्चा बारह परसेंट से ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, तो कहीं ना कहीं कंजम्पशन को कम ही तो करना पड़ेगा, दूसरा कोई चारा नहीं। तो अब जब इस वैल्यूज को मैंने इस तरीके से लिख दिया, आप लोग जानते हैं कि percentage नेट बराबर होता है x plus y plus X Y by hundred, यही होता है। तो मान लिया जाए कि ये x है, ये x है आपका कहीं ना कहीं, ये आपका percentage नेट है, तो y में जो चेंज होगा percentage में उसको हम y percentage इस तरीके से डिनोट कर लेते हैं। तो percentage नेट की जगह मैं लिख सकता हूं कितना, तो बारह लिख सकते हैं हम यहाँ पे, इसके जगह पे बारह, इसके जगह पे हम लिख लेते हैं उन्नीस, प्लस यहां से y लिख लेते हैं, तो ये बन जाएगा नाइनटीन y by hundred. अब इसको सॉल्व करेंगे तो कहीं ना कहीं ये उन्नीस दूसरे तरफ आएगा तो माइनस का सात बन जाएगा, y plus उन्नीस y by सौ करोगे तो कहीं ना कहीं एक सौ उन्नीस y by सौ आएगा। तो सात से यदि मैं इसको काटूं तो कहीं ना कहीं कितने बार कटेगा, सत्रह बार कट जाएगा, एक बार सात सत्रह बार, मतलब y का वैल्यू कितना आ गया भाई, तो माइनस ऑफ सौ बटा सत्रह आ गया। अब देखिए कैलकुलेशन है कि नहीं है, आपको मैंने वन बाय सेवन का वैल्यू, वन बाय सत्रह का वैल्यू हमने याद करके रखा है, कहीं ना कहीं फाइव पॉइंट एट एट होता है। फाइव पॉइंट एट एट percentage का निकटतम इंटीजर मान, नियरेस्ट इंटीजरल वैल्यू पूछ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये बी ऑप्शन इसका सही उत्तर देगा। क्लियर, यहां पर समझ में आ गया कैसे हमें सॉल्व करना है। अब मैं आपको विदाउट फॉर्मूले यानी कि percentage net, successive percentage net के फॉर्मूले को यूज करे बगैर भी एक बार बता देता हूं कैसे इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो कुछ चीजों को मैं यहां से रब कर देता हूं, जैसे कि जो चीजें मैंने येलो में लिखा हुआ है इसको मैं हटा देता हूं। अब देखिए इस फॉर्मूले से आप नहीं बच पाओगे, ये फॉर्मूला तो आपको पता होना ही चाहिए, ठीक। तो जैसे ही मैंने ये फॉर्मूला लिखा हुआ है, एक्सपेंडिचर पहले यदि सौ था तो बारह परसेंट से बढ़ाओगे तो एक सौ बारह आएगा, प्राइस यदि पहले सौ था उन्नीस परसेंट से बढ़ाओगे तो एक सौ उन्नीस आएगा। कंजम्पशन का फ्रैक्शन अभी हम निकालेंगे, ठीक, कैसे निकालोगे, तो यहां से आपको समझना होगा कि अगर मैं इसे सौ और सौ को काट सकते हैं कि नहीं काट सकते, ठीक। सात से यदि काटोगे तो सात से काटने के बाद ये बन जाएगा सोलह, ये बन जाएगा सत्रह, यानी कहीं ना कहीं हमारा जो कंजम्पशन है इस कंजम्पशन का फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, ये सोलह तो यहाँ न्यूमरेटर बन जाएगा, सत्रह कहीं ना कहीं नीचे आ जाएगा तो बन जाएगा सोलह बटे सत्रह। अब आप बताइए कितने से कम हो रहा है, तो आपका जवाब होगा सर पहले सत, हम सत्रह का कंजम्पशन कर रहे थे, अब हम सोलह का कंजम्पशन कर रहे हैं, यूनिट्स में है ये, तो कहीं ना कहीं percentage जो होगा वो डिक्रीज होगा, और कितने से डिक्रीज होगा तो एक से बटे सत्रह मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, यानी कहीं ना कहीं फाइव पॉइंट एट एट percentage का डिक्रीमेंट हो रहा है, जिसको अप्रोक्सीमेटली हम लिख सकते हैं छह percentage, जो कि निकटतम पूर्णांक संख्या हमें यहां पर कैलकुलेट करना था। चलिए I hope ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। यहां से मैं आपको ले चलूंगा अगले सवाल में।
जो कि फिर से यहाँ पर प्राइस और कंजम्पशन से रिलेटेड है, जो कि काफी लोगों को कंफ्यूजिंग लगता है, लेकिन यहाँ पर जब मैं इतनी सारी चीजें आपको बता चुका हूं तो अब आपको ये आसान लगने लगेगा। यहाँ पे दिया हुआ है due to 25% fall in the rate of eggs, one can buy 2 dozen of eggs more for more than before for rupees 162। Find the original rate of dozen per eggs. अंडों के दाम पे क्या है, अंडों के दाम जो है उसमें 25% की जब गिरावट होती है तो एक सौ बासठ रुपए पर पहले की अपेक्षा 2 दर्जन अंडे अधिक खरीदे जा सकते हैं। तो बताइए कि मूल रूप से पहले प्रति दर्जन अंडे का क्या कीमत थी, ये हमें निकालनी है। तो देखिए अगेन यहां पर आपको बस यही याद रखना है कि एक्सपेंडिचर बराबर होता है प्राइस मल्टीप्लाइड बाय कंजम्पशन, ये होता है, इसको आपको याद रखना है, ठीक। इसमें यदि मैं एक्सपेंडिचर की बात करूं तो एक्सपेंडिचर एक सौ बासठ रुपया का हो रहा है, ये क्या है, खर्च है। देखिए इस खर्च को भी देखने का नजरिया है, कभी-कभी जो है ये खर्च बोला जाता है, कभी-कभी ये बोलता है कि हमारा जो है ये आय है। कैसे? क्योंकि देखिए अगर हम यहाँ अंडे खरीदने जा रहे हैं या पेट्रोल भी खरीदने जा रहे हैं, जिससे भी खरीदने जा रहे हो, तो कहीं ना कहीं कोई बेचने वाला भी तो है। उस बेचने वाले के नजरिए से देखेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक्सपेंडिचर के जगह रेवेन्यू भी बोला जा सकता है, यानी कि जो आय आ रही है वो भी इसमें कहीं ना कहीं इस पर भी सवाल बनता है। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा कि रेवेन्यू भी होगा तो वो भी प्राइस इनटू जितना सेल हुआ उसके ऊपर भी सवाल बनाया जा सकता है, ठीक है। तो देखिए अब पहले अब एक सौ बासठ रुपए का खर्च होता था, अभी भी एक सौ बासठ रुपए का ही खर्च हो रहा है, मतलब कि कहीं ना कहीं हम खर्च को चेंज करने पर तैयार नहीं है। प्राइस की यदि मैं बात करूं तो प्राइस जो है वो 25% से कम होता है। 25% का मतलब आप लोग जानते हैं 1/4 होता है, यानी पहले अगर 4 का प्राइस था तो अब इसको हमने 1 से कम किया, अब प्राइस बन गया 3 का। अब आप खुद ही बताइए कि कंजम्पशन का फ्रैक्शन क्या बनेगा। आप लोग देख सकते हैं यहां पर कि कहीं ना कहीं ये 1 है, 1 बराबर तीन बाय चार मल्टीप्लाइड बाय सी है, तो सी बराबर चार बटे तीन नहीं होगा, 3 ही होना चाहिए, यही होगा। यानी कि कहीं ना कहीं अगर इसको 1 बनाना है तो अगर ये 3/4 है तो कंजम्पशन इसका उल्टा हो जाएगा, 4/3 हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं डायरेक्टली मैं यहां पर लिख सकता हूं 4/3। यहां तक बात समझ में आ गई। अब इस 4/3 के बारे में यह दिया हुआ है कि हम यहां पर 2 अधिक अंडे खरीद पाते थे। कितने अंडे खरीद पाते थे? तो दो अधिक, दो डजन अधिक अंडे खरीद पाते थे, ठीक है। तो अब यहां से अगर इस चीज को देखा जाए तो यहां पर हमारे हिसाब से एक अधिक अंडा हम खरीद पा रहे हैं और इस प्रश्न में दिया हुआ है दो डजन, दो डजन अधिक अंडे, मतलब एक बराबर दो डजन हो गया कि नहीं हो गया। मतलब पहले 3 अंडे खरीदते थे तो यहां पर ये 6 डजन अंडे होंगे और बाद में हम 8 डजन अंडे खरीदने लगे। कितने दाम पर? तो इतने के ही दाम पर। अब सवाल यहां पर कुछ भी बनाया जा सकता है, आपसे या तो पहले का दाम पूछ सकता है या अभी का दाम पूछ सकता है। सवाल में जब आपसे बताइए मूल रूप से क्या था, यानी ओरिजिनल प्राइस, तो ओरिजिनल प्राइस ये है जब आप छह डन-, छह डजन अंडे खरीदते थे, तो जब 6 डजन अंडे का प्राइस इतना है तो एक डजन अंडे का प्राइस कितना होगा?
एक one sixty two divided by six, क्योंकि देखिए यहां पर पहले वाले प्राइस पे आप छह डजन अंडे खरीदते थे, तो डायरेक्टली आप चार यूनिट का वैल्यू निकाल नहीं सकते यहां पर, जो कि आपका प्राइस है। उसके लिए आपको सहारा लेना पड़ेगा एक्सपेंडिचर का और कंजम्पशन का, कि एक सौ बासठ रुपए का कंजम्पशन जब हो रहा है तो छह डजन अंडे खरीद पाते थे, तो कहीं ना कहीं एक सौ बासठ बटे छह होगा। दो से काटने पर कहीं ना कहीं बारह हो गया, बारह के बाद यहां पर बयालीस आ रहा है, यानी कि बयालीस यानी सत्ताईस रुपए दर्जन का पहले की कीमत थी, ठीक। तो पहले मूल रूप से आपका प्राइस जो है ये है। मैं एक दो सवाल और भी लूंगा जहां आपको ऊपर वाले का वैल्यू भी निकालना है। जैसे कि आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सवाल क्या दिया हुआ है। Due to reduction of eight one by three percent in the price of milk, a person is able to buy three litres more for one nine eight zero rupees. Find the reduced price of the milk. तो यहां पर दूध की कीमत में आठ बटे आठ एक बटे तीन प्रतिशत की जब कमी होती है तो इतने रुपया पर एक आदमी तीन लीटर अधिक दूध खरीद पाता है। तो बताना है अभी दूध की क्या मूल्य है, मतलब कि जब प्राइस कम हो गया उसके बाद क्या मूल्य है, ये निकालना है। तो आपको बस ये चीज ध्यान रखना है कि एक्सपेंडिचर बराबर क्या है, तो प्राइस इंटू कंजम्पशन है। पहले भी आप वन नाइन एट जीरो रुपीज से के प्राइस पर खर्च करते थे, बाद में भी आप रुपीज वन नाइन एट जीरो का खर्च करते थे। प्राइस की यदि मैं बात करूं तो आठ एक बटे तीन प्रतिशत से कम हुआ। अब आप खुद ही बताइए कि आठ एक बटे तीन परसेंट का मतलब क्या है। ये होता है एक बटे बारह। एक बटे बारह का मतलब पहले यदि बारह रुपया था तो अब इसको एक से कम करके ग्यारह रुपया किया गया, और क्योंकि यहां ग्यारह अनुपात बारह है तो कंजम्पशन में कहीं ना कहीं बारह अनुपात ग्यारह होना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली इसको मल्टीप्लाई करने के बाद यहां पर एक बन रहा है, और एक बनाने का मतलब कहीं ना कहीं यहां इसका व्युत्क्रम ही होगा, दूसरा कोई चारा नहीं है, ठीक। चलिए ये सारी बातें हो गई। अब यहां से बोल रहा है कि आप यहां पर तीन लीटर अधिक दूध खरीद पाते हो। यहां से जब इधर आए तो हमारा तो प्लस वन हुआ और सवाल बोल रहा है तीन लीटर। अब जब रिड्यूस्ड प्राइस निकालने की बात हो रही है तो आप बताइए कि यहां पर रिड्यूस्ड प्राइस कौन सा है, ये बारह वाला रिड्यूस्ड प्राइस है कि ग्यारह वाला? प्राइस कम करने के बाद ग्यारह हुआ ना, मतलब रिड्यूस्ड प्राइस ये ग्यारह वाला होगा। मतलब यहां पर आपको इस बारह यूनिट का वैल्यू निकालना है। अगर एक यूनिट तीन लीटर है तो बारह यूनिट कितना हो जाएगा, तो छत्तीस लीटर हो जाएगा। तो रिड्यूस प्राइस की बात होगी तो एक लीटर का दाम यहां से हो जाएगा वन नाइन एट जीरो बटे छत्तीस लीटर, क्योंकि प्राइस को कम होने के बाद आप छत्तीस लीटर दूध खरीद पा रहे थे, ठीक। तो यहां से यदि इसको सॉल्व करें तो बताइए कितना आ जाएगा। अगर मैं इसे चार से काटूं तो चार से काटने पर नीचे नौ आएगा, या फिर पहले नौ से काटेंगे तो यहां पे चार, ये दो बार जाएगा नौ से, फिर दो बार जाएगा, दो सौ बीस आ रहा है। पांच से काटने पर कहीं ना कहीं पचपन रुपया प्रति लीटर आ रहा है, यानी प्राइस की कम होने के बाद पचपन रुपया प्रति लीटर हो गई, तो ये आपका दाम है। अगेन अगर आपसे ये पूछता कि प्रारंभिक मूल्य क्या है तो आप ग्यारह बराबर तीन करके थर्टी थ्री के इक्वल करोगे, थर्टी थ्री लीटर का दाम इतना है तो एक लीटर का नाम कहीं ना कहीं वहां से साठ आ जाएगा, सिक्सटी, ठीक है। लेकिन जब रिड्यूस्ड प्राइस बोल रहा था तो आपको इस ग्यारह का वैल्यू निकालना है, तो डायरेक्टली प्राइस नहीं निकलता। प्राइस निकालने के लिए आपको कहीं ना कहीं एक्सपेंडिचर और कंजम्पशन का यूज करना होता है। तो अगर उन्नीस सौ अस्सी रुपए का खर्च हो रहा है, जो कि 36 लीटर के बराबर है, तो एक लीटर का दाम एक उन्नीस सौ अस्सी बटे छत्तीस हो जाएगा। क्लियर? चलिए अगला सवाल देखते हैं। इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जब 20% 20% increase in price of sugar, a person is able to buy 5 KG less sugar for 600, find the original and the increased price of sugar. यानी यहाँ पे हमें पहले वाला दाम भी निकालना है और बाद वाला दाम भी निकालना है, तो आप यहाँ पर दोनों चीजें निकालेंगे। अब एक चीज आप स्मार्टली ये देख सकते थे, कभी-कभी ऑप्शंस का यूज करना, जैसे 20% इंक्रीज का मतलब होता है पांच अनुपात छह कर देना, तो आप ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन भी यहाँ पर स्मार्टली चूज किया गया, यानी सारे के सारे पांच अनुपात छह, तो आप बच नहीं पाएंगे, पूरा सॉल्व करना ही होगा। ठीक है, चलिए हिंदी में भी देख लेते हैं। चीनी को जो है उसकी प्रा-, उसमें जब 20% की वृद्धि होने पर 600 रुपए में 5 किलोग्राम कम चीनी खरीद पाता है, तो वास्तविक मूल्य क्या है और वास्तविक और बढ़ी हुई कीमत दोनों निकालिए। अभी तक जो दो सवाल मैंने दे-, देखे थे, अभी जो लिए मैंने दो सवाल, उन दोनों में प्राइस कम हो रहा था, लेकिन यहाँ प्राइस बढ़ रहा है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। आपका कॉन्सेप्ट को आप पकड़ कर रखिए, क्योंकि कॉन्सेप्ट पकड़ने पर सारी चीजें क्लियर रहती है। अगर मैं यहाँ एक्सपेंडिचर बराबर प्राइस इंटू कंजम्पशन करूं, तो पहले बोल रहा है कंजम्पशन को 20% बढ़ाना, 20% का मतलब बच्चा बच्चा अब जान चुका है कि ये अगर 5 है तो ये 6 होगा, क्योंकि 20 percentage का मतलब क्या है, वन बाय फाइव है, और अगर वन बाय फाइव है तो प्रारंभिक मूल्य 5 होगा, अंतिम मूल्य इससे एक बढ़ाकर 6 कर दोगे। एक्सपेंडिचर यदि पहले 600 का हो रहा था तो अभी भी प्र-, 600 रुपए का ही एक्सपेंडिचर है, ठीक है। अब यहां से कंजम्पशन की यदि बात करूं तो कंजम्पशन इसका रिवर्स हो जाएगा, पांच बटे छह हो जाएगा। और जब यहां पर बोला गया कि आप यहां पर एक यूनिट कम खरीद पा रहे हैं, तो सवाल में बोला गया कि आप 5 किलो कम खरीद पा रहे हो, 5 केजी। क्लियर? यानी प्रारंभिक मूल्य में आप यहां पर जब 5 का मान निकालने जाएंगे तो 600 रुपया में आप यहां पर तीस, थर्टी के जी शुगर खरीद रहे थे, क्योंकि एक बराबर 5 केजी है, और बाद में आप यहां पर 5 यानी कि 25 केजी ही खरीद पा रहे थे प्राइस बढ़ने के बाद। यानी प्रारंभिक यानी कि इनिशियल प्राइस की अगर बात करें, प्राइस इनिशियल निकालना है तो 600 रुपया डिवाइडेड बाय क्या कर दोगे, तो इस 30 को डिवाइड करोगे तो कहीं ना कहीं यहां पर 20 रुपया आ जाएगा, 20 रुपीज। और जब ये 20 रुपीज है तो इसको बी-, 20% से बढ़ाकर अगला वैल्यू 30 हो जाएगा। या आप अंतिम मूल्य भी निकालना चाहते हैं तो डायरेक्टली क्या करेंगे, 600 डिवाइडेड बाय 25, जो कि कहीं ना कहीं यहां पर आपको वैल्यू दे देगा, सॉरी 20 नहीं 25 नहीं, ये वाला आंसर है ना, लास्ट वाला, ये वाला आंसर है, क्योंकि कहीं ना कहीं यहां पर 25 से काटने पर 24 आएगा और 30 से काटने पर 20 आएगा, तो डी वाला ऑप्शन जो है ये सही उत्तर है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहां बोला गया कि price of petrol was increased from 60 rupees per litre to 75 rupees per litre, how much should the consumption of petrol be reduced so that there is an expend-, increase of expenditure by only 10%। तो पेट्रोल की कीमत 60 रुपए प्रति लीटर थी, इसको बढ़ा के कितना किया गया, 75 रुपए लीटर कर दिया गया। तो खपत को कितने प्रतिशत कम होनी चाहिए कि केवल 10% की खर्च आपकी बढ़े।
तो यहां पर फिर से आपको कंजम्पशन के बारे में पूछा गया तो आप फ्रैक्शन निकाल दीजिए कि कंजम्पशन पहले कितना था बाद में कितना था, ठीक है। जैसे उस घनाभ की वैल्यू हमने निकाली थी, लेंथ था, ब्रेड्थ था, हाइट नहीं था, तो बिल्कुल वैसा ही सवाल है। बस यहाँ पे फॉर्मूला ये बन गया कि एक्सपेंडिचर बराबर प्राइस इंटू कंजम्पशन है, जिसमें आपको इंफॉर्मेशन प्राइस का दिया, एक्सपेंडिचर का दिया और कंजम्पशन के बारे में पूछ रहा है। तो देखिए सवाल को बनाने के तरीके बहुत सारे हैं। मेन कॉन्सेप्ट जो है वो ए बराबर B into C into D इस तरीके से है। उस चीज को आप पकड़ के रखिए कि अगर यहां पर ये कुछ परसेंट से चेंज हो रहा है, ये कुछ परसेंट से चेंज हो रहा है, ये percentage नेट से चेंज होता है, जिसको हमने दो तरीके से देखा, एक तो successive percent change, दूसरा फ्रैक्शनल वैल्यू। तो बताइए प्राइस पहले कितना था, बाद में कितना हुआ। पहले साठ रुपए प्रति लीटर था प्राइस, बाद में कितना हो गया तो पचहत्तर हो गया। एक्सपेंडिचर कंजम्पशन के बारे में तो हमें निकालना है। एक्सपेंडिचर की बात करें तो एक्सपेंडिचर जो है कहीं ना कहीं दस परसेंट से बढ़ना चाहिए, इंक्रीज। दस percentage का मतलब एक बटा दस होता है, यानी पहले यदि दस का खर्चा होता था तो अब ग्यारह का खर्चा होगा, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो कंजम्पशन के बारे में बताइए क्या है। अगर इसको सॉल्व किया जाए तो कहीं ना कहीं मैं इसको सौ बनाने की कोशिश करूंगा। अगर पंद्रह से काटेंगे तो कहीं ना कहीं ये चार बार कटेगा और ये पांच बार कटेगा। तो कंजम्पशन जो है वो कितना बना, कंजम्पशन जो आएगा ये पांच नीचे आएगा तो नीचे ये पचास बन जाएगा और ये चार उठ के ऊपर जाएगा तो कहीं ना कहीं फोर्टी फोर हो जाएगा। क्या इसे पचास बनाया जा, पचास को सौ बनाया जा सकता है? आपका जवाब होगा बिल्कुल बनाया जा सकता है सर। अगर दो दो को अगर मल्टीप्लाई करें ऊपर नीचे तो कहीं ना कहीं ये बन जाएगा आपका हंड्रेड और ऊपर आ जाएगा एटी एट। तो आप लोग जान चुके होंगे कि यहां पर अब जो डिक्रीमेंट हो रहा है वो डिक्रीमेंट हुआ बारह का, और क्योंकि यहां पर सौ में बारह का डिक्रीमेंट हुआ तो सौ में जितना कम होता है उसी को percentage कहते हैं, यानी कि बारह percentage का डिक्रीज करना होगा कंजम्पशन में ताकि जो कंडीशंस गिवन है वो सेटिस्फाई हो सके। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब इसके बाद अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां दिया हुआ है in previous four years successively percentage change in salary of a percent is increase of sixteen two by three, increase of fourteen two by three, decrease of eleven one by nine and increase of twenty percent. If the present salary of the person is this much then what is the salary four years ago. तो पिछले चार वर्षों में एक एक व्यक्ति है जिसका क्रमागत जो प्रतिशत परिवर्तन दिया हुआ है कि पहली बार में उसका सोलह दो बटे तीन प्रतिशत की वृद्धि हुई, फिर चौदह दो बटे सात प्रतिशत की वृद्धि हुई, फिर ग्यारह एक बटे नौ प्रतिशत की कमी हुई, फिर बीस प्रतिशत की वृद्धि हुई। इसके बाद वर्तमान वेतन जो है वो कहीं ना कहीं इतना है। तो आपको बताना क्या है कि चार साल पहले उस व्यक्ति की क्या वेतन थी। तो देखिए चार साल पहले की वेतन जो है वो अगर मान लेते हैं एक्स, अगले साल में क्या हुआ तो अगले साल सोलह दो बटे तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई। सोलह दो बटे तीन का मतलब आप सब जानते हैं वन बाय सिक्स होता है। अब वन बाय सिक्स से बढ़ाने का मतलब मल्टीप्लीकेशन फैक्टर हो जाता है सात बटे छह, ठीक, percentage इंक्रीज करना। इसके बाद अगले बार जो आया अगला वर्ष में चौदह दो बटे सात प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई, इसका मतलब क्या होता है एक बटा सात, मतलब अब ये हो जाएगा एट बाय सेवन।
इसके नेक्स्ट ईयर में क्या हुआ, डिक्रीमेंट हुआ कितने से, तो ग्यारह एक बटे नौ से कम हुआ, इसका मतलब वन बाय नाइन होता है। जब कम करने की बारी आएगी तो 9 में एक कम हो जाएगा, यानी अब यहां पर आठ बटे नौ होगा। और आखिर वर्ष में फिर से एक बार इंक्रीमेंट देखने को मिला जो कि 20% का है, 20% का मतलब वन बाय फाइव होता है, तो इंक्रीमेंट होगा तो यहां पर सिक्स बाय फाइव हो जाएगा और इसका टोटल वैल्यू one zero two four double zero होगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, 7 से 7 कट जाएगा, ठीक है। ये वाला 6 से ये वाले 6 को काट लेते हैं, कहीं ना कहीं 9 का मल्टीपल होगा वैल्यू, तो तीन वैल्यूज ऐसे जो 9 का मल्टीपल है, क्योंकि ये 5 9 वहां पे जाएगा तो कहीं ना कहीं 9 का मल्टीपल आएगा। आठ इंटू आठ सिक्सटी फोर होता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपका 16 ही आना चाहिए। एक बार फिर भी कैलकुलेट कर देते हैं, 8 से कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक बार जाएगा 8 से, फिर 8 के बाद यहाँ पर 2 आ रहा है 22, तो 2 टाइम्स जाएगा, फिर 64 आ रहा है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं 8 टाइम्स जाएगा और डबल जीरो। एक बार और 8 से काटेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक बार जाएगा और 60 फिर 6 टाइम्स आएगा, यानी 1600 सही है बिल्कुल। अब यहां से x का मान यदि निकालना है तो 5 को पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो 8000 होगा, इसमें एक बार इस 9 को भी मल्टीप्लाई करना होगा यानी कि बहत्तर हजार, सेवेंटी टू थाउजेंड। तो ये इसकी सैलरी थी पहले जो कि बढ़कर अब इतनी हो चुकी है, ठीक। आशा करता हूं ये आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर जब इंक्रीमेंट हो रहा है तो इस तरीके के फैक्टर्स को, इस तरीके के percentage को कैसे हैंडल करना है, ये हमने पहले ही वीडियो में देखा हुआ है। तो यहाँ सक्सेसिवली इंक्रीज हो रहा है, यानी एक बार इंक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज हुआ, फिर इंक्रीज हुआ, इस तरीके के वैल्यू में डायरेक्टली आप प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य ऐसे भी याद रख सकते हैं, या मल्टीप्लीकेशन फैक्टर्स के तौर पे जो मैंने आपको पहले ही वीडियो में कैलकुलेशन tricks जो देखे थे हम percentage को कैसे हैंडल करना है उसमें बता के रखा है, उससे भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आशा करता हूं ये सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Man's annual income has increased by 2 lakhs but tax on the income has that he has to pay has reduced from 20% to 16%. He has to pay the same tax amount as before. What is his salary in rupees lakhs? तो एक व्यक्ति की वार्षिक आय जो है वो 2 लाख रुपए से बढ़ी, लेकिन उसके जो टैक्स पर आय, मतलब आय पर जो टैक्स लगती थी उसके भुगतान करने वाला जो दर है वो पहले 20% का था, अब कम होके 16% का ही रह गया। वह पहले की तरह ही भुगतान करता है, यानी पहले जितना टैक्स देता था उतना ही अभी भी टैक्स दे रहा है। तो उसकी बढ़ी हुई आय कितनी है ये हमें बताना है प्रतिशत में, ठीक है, यानी लाखों में बताना है, लाख रुपए में। तो देखिए यहां से अब फॉर्मूला आप खुद ही लॉजिकली सोचिए कि क्या फॉर्मूला बनेगा। फॉर्मूला ये होता है कि भाई जो टैक्स होता है यानी कि जो कर दिया जाता है ये होता है टैक्स percentage, यानी जितना percentage होगा गुणे में जो सैलरी होती है यानी कि वेतन होता है, यही होता है। एक्चुअली डिडक्शन के बाद जो सैलरी है वो थोड़ा सा डिटेल में हम चले जाएंगे, लेकिन मोटे तौर पर टैक्स बराबर टैक्स परसेंट इंटू सैलरी होती है। यानी जो कर दिया जाता है वो क्या होती है, कर की दर होती है, करेक्ट, गुणे में यहां पर उसका जो वेतन होगा यही होगा।
यही होता है टैक्स की दर, करेक्ट। चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं। इसी के तहत अगर हम इसको देखें थोड़ा सा इस डिटेल से समझें कि तो टैक्स क्या है, टैक्स का प्रतिशत मल्टीप्लाइड बाय सैलरी। तो पहली अगर बात करें तो टैक्स का प्रतिशत जो है कहीं ना कहीं आपका 20% से, यानी पहले 20% लगता था, अब ये 20% से कम होकर 16% हो गया। लेकिन टैक्स जो दे रहा है वो पहले और बाद में इक्वल दे रहा है, यानी पहले भी एक था अभी भी एक ही है। तो अब आप खुद ही बताइए कि सैलरी जो है उसमें क्या फ्रैक्शन मल्टीप्लाई किया जाए कि लेफ्ट हैंड साइड में एक निकलेगा। तो आपका जवाब होगा सर इसका पहले फ्रैक्शन ले लेते हैं, ये क्या है तो चार बटे पांच है। तो चार बटे पांच में क्या मल्टीप्लाई करने से एक बनता है, तो आपका जवाब होगा यहां पर जो सैलरी है वो पांच बटे चार होना चाहिए। और जैसे ही पांच बटे चार मैंने देखा तो मुझे समझ में आ रहा है कि वैल्यू जो है कहीं ना कहीं एक यूनिट से बढ़ रही है, और जब एक यूनिट से बढ़ रही है तो सवाल में कितना दिया हुआ है, 2 लाख रुपया बढ़ रहा है। मतलब अगर एक यूनिट बराबर 2 लाख है तो आपको बताना क्या है, उसकी बढ़ी हुई सैलरी बतानी है, यानी कि बढ़ने के बाद इंक्रीज्ड इनकम। तो आप खुद ही बताइए कि इनकम ये वाला बढ़ा वाला है कि ऊपर वाला। पहले 4 था, अब बढ़ने के बाद 5 हो गया, मतलब आपको 5 यूनिट का वैल्यू निकालना है। अगर एक यूनिट 2 है तो 5 यूनिट मल्टीप्लाइड बाय 2 करोगे तो 10 लाख कहीं ना कहीं इसका इनकम हो जाएगा। B is the correct answer for this question. ठीक है, आई होप ये सवाल समझ में आया होगा। एक आखिरी सवाल लेते हैं इस वीडियो में। यहां पर दिया हुआ है 75% of 75 liters of mixture contain 20% alcohol and rest water. If 5 liters of water is added, the percentage of alcohol in the new mixture will be. तो यहां पर दिया है पचहत्तर, 75 लीटर मिश्रण में 20% अल्कोहल है तथा यहां पर जल, इसमें क्या करते हैं हम 5 लीटर का जल मिला देते हैं तो नए मिश्रण में अल्कोहल का प्रतिशत क्या होगा ये हमें बताना है। देखिए सबसे पहली बात आपको यह समझना होगा कि यहां पर क्या नहीं बदल रहा है। यहां पर जब आप 5 लीटर मिश्रण में डालेंगे वैल्यू, यानी कि पहले 75 लीटर्स का मिश्रण है, ये मिक्सचर है, इसमें जैसे आप 5 लीटर पानी डालोगे तो कहीं ना कहीं मिक्सचर जो है वो 80 लीटर का मिक्सचर हो जाएगा। लेकिन इसमें जो चेंज नहीं हो रहा है वो क्या चेंज नहीं हो रहा है, वो अल्कोहल कंटेंट चेंज नहीं हो रहा है। मतलब अल्कोहल जो है वो कहीं ना कहीं आपका पांच प्रतिशत, बीस प्रतिशत पहले भी था, तो 20% पहले था तो अभी भी 20% हो, मतलब क्वांटिटी में सेम रहेगा। 20% किसका, तो 75 लीटर्स का। 75 लीटर्स का जो 20% अल्कोहल है वो पहले भी उतना ही था, अब 5 लीटर पानी डालने के बाद भी उतना ही रहेगा। तो percentage थोड़ा कहीं ना कहीं कम होना चाहिए। ठीक है, तो इस चीज को मैं आपको दो तरीके से बता सकता हूं। पहले आप इसको ऐसे समझ लीजिए, बाद में मैं आपको इसमें ऐसे भी समझाऊंगा without formula successive percentage change से भी मैं आपको बता दूंगा। मतलब अल्कोहल का percentage की यदि बात करना है तो पहले 20% का वैल्यू निकालना होगा। 20% का मतलब 1/5 होता है, यानी कि कितना हुआ तो 15 लीटर हो गया।
और 15 लीटर किसका कितना परसेंट है पूछ रहा है, 15 लीटर कहीं ना कहीं 80 का कितना परसेंट है पूछ रहा है, मल्टीप्लाइड बाय 100 कर लेते हैं तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये 4 और ये 5 बन जाएगा, मतलब कि 75 बाय 4 मतलब कि अट्ठारह तीन बटे चार प्रतिशत का जो है अब अल्कोहल कंटेंट है इसमें कहीं ना कहीं, तो ये जो है कहीं ना कहीं आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर। अब देखिए इसमें इस चीज को दोबारा अगर समझना चाहते हैं विदाउट ये सारी कैलकुलेशन, मैंने यहाँ पे किया क्या है, मिक्सचर जो है वो अब 5 लीटर बढ़ गया, 80 लीटर का हो गया। अल्कोहल पहले जितना था 15 लीटर का, उतना ही अल्कोहल अभी भी रहेगा, लेकिन टोटल मिक्सचर 80 का हो गया। तो कंसंट्रेशन क्या हो, कैसे होगा कि 80 में 15 कितना प्रतिशत है उतने ही percentage का कंसंट्रेशन होगा अल्कोहल का। ठीक है, अब देखिए इसको अगर हम अभी जो फॉर्मूला देख रहे हैं उसके तहत अगर सॉल्व करना चाहते हैं तो अल्कोहल का जो कंटेंट है, अल्कोहल का जो कंटेंट है वो percentage अल्कोहल, ठीक है, percentage अल्कोहल मल्टीप्लाइड बाय मिश्रण मिक्सर का जो क्वांटिटी है, क्या ऐसा लिख सकते हैं? क्या आप इसको ऐसा लिख सकते हैं कि अल्कोहल जो है वो कहीं ना कहीं percentage alcohol multiplied by mixture का क्वांटिटी के जैसा होगा। अब देखिए इसमें हमने क्या-क्या चेंज किया। हमने सबसे पहली बात अल्कोहल का कंटेंट जो है उसको हमने चेंज नहीं किया, लेकिन कहीं ना कहीं हमने इस मिक्सचर के क्वांटिटी को चेंज कर दिया। यानी कि कहीं ना कहीं आपने यहां पर पहले अगर ये 75 था और 75 से बढ़ के कितना हो गया तो 80 हो गया। क्लियर। अब अल्कोहल के percentage में कितना चेंज होगा वो हमें निकालना है। तो दूसरी बात आपको समझना होगा कि अल्कोहल क्या इसमें चेंज हो रहा है, अल्कोहल तो चेंज नहीं हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं पहले जितना अल्कोहल था उतना ही अल्कोहल अभी भी है, अल्कोहल इसमें चेंज नहीं हो रहा। तो अब percentage अल्कोहल निकालने कौन सी बड़ी बात है, क्योंकि आप खुद ही समझिए कि अगर यहां पर कुछ ऐसा फ्रैक्शन है 80/75, इसमें क्या मल्टीप्लाई किया जाए कि अल्कोहल कंटेंट जो है वो चेंज नहीं हो, क्योंकि हम इसमें मिला क्या रहे हैं तो पानी मिला रहे हैं, पानी मिलाने पर अल्कोहल पहले जितना था अभी जितना है वो सेम रहेगा। तो कहीं ना कहीं यहां पर भी आपका successive percent change लग जाएगा। 5 से काटोगे तो कहीं ना कहीं ये फ्रैक्शन जो है वो बन रहा है 16/15 का। 16/15 होने का मतलब क्या है, 16/15 होने का मतलब ये है कि अब ये जो फ्रैक्शन है वो कहीं ना कहीं यहां, यहां पर 15/16 होगा, 15/16 होगा। दूसरी बात, आपको ये दिया गया है कि इनिशियली यहां पर जो था वो 20% था, तो यहां पर आपको इस 16 का मान दिया हुआ है 20%। आपसे पूछ रहा है कि अब कितना है, तो बताइए यहां से कैलकुलेट हो जाएगा। 16 का मान आपको दिया हुआ है 20%, आपको बोला गया कि अब कितना अल्कोहल है तो 15 है, तो 15 का वैल्यू भी आ जाएगा, वो हो जाएगा 20 डिवाइडेड बाय 16 मल्टीप्लाइड बाय 15। कहीं ना कहीं यही वैल्यू अभी अभी हमने कैलकुलेट भी किया है, तो इसको काट के देखेंगे तो कहीं ना कहीं अट्ठारह तीन बटे चार प्रतिशत जो है इतना आपके पास अल्कोहल कंटेंट रहेगा सेकंड वाले केस में। सो अगेन इसमें जो आंसर है वो कहीं ना कहीं D is the correct answer. ठीक है, चलिए तो अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा कि यहां पर percentage में successive percent change का हमने कैसे यूज किया है। तो ये successive percent change बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए है क्योंकि ना सिर्फ इसका क्वेश्चंस इस तरीके से आता है, बल्कि कंपाउंड इंटरेस्ट में जो कि बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव भरा हुआ क्वेश्चंस जो होते हैं उसको भी आप successive percent change से बहुत इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उसके लिए जैसे कि मैंने आपको बताया पेशेंस रखिए, मैं जब कंपाउंड इंटरेस्ट में आऊंगा तो मैं वहां पे उस चीजों को आपको समझाऊंगा, ठीक है। संडे को प्रैक्टिस शीट आपको मिल जाएगा Competition Community के वेबसाइट में, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप उसको चेक कर लीजिएगा। मैं आपको टेलीग्राम चैनल में जैसे ही अपलोड होता है मैं आपको बता दूंगा नोटिफिकेशन के जरिए। सैटरडे को हो गया तो सैटरडे को ही मैं आपको नोटिफिकेशन प्रोवाइड करा दूंगा, बट मोस्टली हम संडे को 11 बजे तक हम टारगेट रखते हैं कि आपको प्रैक्टिस शीट प्रोवाइड हो जाए, ठीक। इसका आंसर की आपको आने वाले वेडनेसडे को प्रोवाइड होगा। चलिए इन्हीं कुछ बातों के साथ मैं इस वीडियो को यहां पर कंक्लूड करता हूं। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you so much.